Story with Arun पर आप लोग सुन रहे हैं भारत के सबसे ज़्यादा बिकने वाले लेखक ved Parkash Sharma की बहुचर्चित सस्पेंस थ्रिलर और क्राइम फिक्शन उपन्यास मेरा बेटा सबका बाप। लीजिए आज आप लोग सुनिए इस नोवेल की छठी एवं इसकी आखिरी एपिसोड आरजे अरुण के साथ। अजीबो गरीब दृश्य था पागलखाने के प्लेग्राउंड का। कोई अपने लिबास से जुए तलाश करके कोई अपने लिबास से जुए तलाश करके खा रहा था तो कोई पंछी की तरह हवा में उड़ने की कोशिश कर रहा था। एक घनी दाढ़ी और लंबे बालों वाला पागल जो शायद महीनों से नहीं नहाया था, <clears throat> घोड़ा बना हुआ था। उसके ऊपर एक दूसरा पागल बैठा सवारी कर रहा था। उसने काली पैंट, काली टी शर्ट और काले जूते पहन रखे थे। गले में बंधा था सफेद रंग का बड़ा सा रुमाल। बाएं हाथ का अंगूठा मुंह में था और दाएं हाथ में था एक आलपीन। आलपीन से अपना कान कुरेदता वो बार बार कह रहा था, चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक। घोड़ा बना पागल दोनों हाथ ऊपर उठाकर हिनहिनाया, मगर चला नहीं। सवार ने उसे घूरा, कान से आलपी निकाला और घोड़ा बने पागल की गर्दन में चुभाता बोला, अबे चल, हाय मार डाला। आलपीन चुभते ही घोड़ा बना हुआ पागल चीखने के साथ खड़ा हो गया। सवार धड़ाम से गिरा। उधर दाढ़ी वाला हाय मार दिया, हाय मार दिया चिल्लाता इस तरह दौड़ा जैसे सैकड़ों भूत उसके पीछे पड़े हो। अचानक उसके रास्ते में तीन पागल आ गए। उसे रोका। उनमें से एक के जिस्म पर <clears throat> पुलिस की वर्दी थी, हाथ में रूल। दूसरे ने वकीलों वाला लिबास पहन रखा था, बगल में कानून की मोटी किताब। तीसरा डॉक्टरी चोगे में था, नाक पर मोटे लेंसों वाला चश्मा, गले में बल्कि कानों में टेलीस्कोप। उसके दूसरे सिरे से वो अपनी धड़कनें चेक कर रहा था। इंस्पेक्टर की वर्दी वाले ने भागते हुए पागल के ठीक सामने अड़क कर रूल बगल में दबाया और जोरदार सैल्यूट मारा। दाढ़ी वाला रुककर हकबकाया सा उसे देखने लगा। किसने मारा तुझे? इंस्पेक्टर ने दाएं हाथ में मौजूद रूल बाएं हाथ की हथेली पर मारते हुए <clears throat> पुलिस के लहजे में पूछा। दाढ़ी वाले ने डरते हुए अपने सवार की तरफ इशारा किया। उसने वो जिस पोज में गिरा था उसी में पड़ा अंगूठा पी रहा था, आलपीन से कान कुरेद रहा था। इंस्पेक्टर ने उसे इस तरह घूरा जैसे हिस्ट्री सीटर को घूर रहा हो। फिर दाढ़ी वाले का बाजू पकड़कर उसकी तरफ घसीटता हुआ बोला, कम विथ मी।
वकील और डॉक्टर भी साथ हो लिए। अंगूठा चूसने वाला उन्हें अपनी तरफ आता देखकर खड़ा हो गया। क्यों वे कतली? इंस्पेक्टर ने दाएं हाथ में मौजूद रूल बाएं हाथ की हथेली पर मारना जारी रखकर कहा, फिर कत्ल कर दिया तूने। करूंगा। अंगूठा पीते पीते उसने आंखें निकाली। ये मेरा धर्म है और मेरा धर्म कतलियों को अरेस्ट करना है। दांत भींच कर कहने के साथ अपने रूल का सिरा कतली की ठोड़ी पर रखा, गुर्राया, बोल कैसे कत्ल किया इसका? मर्डर वेपन कहाँ छुपा रखा है? ये रहा। उसने कान से आलपिन निकाल कर दिखाया। बोला, मैं सारे कत्ल इसी से करता हूँ। उफ, my favourite murder weapon, I love it. क्यों वे? इंस्पेक्टर ने दाढ़ी वाले से पूछा। इसी से मारा इसने तुझे? उसने रोनी सुनत बनाकर हाँ में गर्दन हिलाई। Your honour, एकाएक वकील इंस्पेक्टर के सामने आकर इस तरह झुका जैसे कोर्ट में जज से संबोधित हो। इजाजत दे तो इंडियन पेनल कोड के मुताबिक मैं कुछ कहूं? कह दे। मेरे ख्याल से यह आदमी मरा नहीं है। उसने दाढ़ी वाले की तरफ इशारा किया। वकील साहब, इंस्पेक्टर गुर्राया, इसने मुझसे खुद कहा कि इसने उसने इसे मारा। उधर मुलजिम कबूल कर रहा है। मर्डर वेपन अभी उसी तक उसके हाथ में है। इसे कहते हैं रंगे हाथों पकड़ा जाना। और आप है कि सॉरी your honour, वकील ने पुनः पूरा सम्मान देते हुए कहा, कानून के किसी किताब के मुताबिक लाश खड़ी नहीं हो रह सकती। पहले इंस्पेक्टर ने वकील को घूरा, फिर दाढ़े वाले की तरफ पलट कर बोला, क्यों वे मरने के बाद भी सीधा खड़ा है, लेट जा। दाढ़ी वाला तुरंत लेट गया। इंस्पेक्टर ने वकील से कहा, अब बोलो वकील साहब। वकील साहब क्या खाक बोलेंगे? डॉक्टर बीच में टपका, इनका काम बाद में शुरू होगा और तुम्हारा भी इंस्पेक्टर। पहले मैं चेक करूंगा ये मरा है या नहीं, इन्वेस्टिगेशन बाद में शुरू होगी। ओके डॉक्टर, चेक करो। डॉक्टर ने नाक पर सरकाया चश्मा दुरुस्त किया, आल्हा संभाला और एक घुटना लेटे हुए दाढ़ी वाले के दाईं तरफ जमीन पर टिकाया, दूसरा बाईं तरफ। एक तरह से दाढ़ी वाले के पेट पर सवार था। ये सब देखकर कतली के चेहरे पर ऐसे भाव थे जैसे अपनी चालाकी पर गर्व हो। जानता हो कि वो कभी नहीं पकड़ा जा सकता। इधर डॉक्टर ने दाढ़ी वाले के सीने पर आला घुमाना शुरू किया, उधर दाढ़ी वाला खिलखिलाकर हंसता हुआ बोला, क्या कर रहा है यार, गुदगुदी हो रही है। चुप, डॉक्टर ने डांटा, अगर चाहता है तेरा कातिल फांसी पर चढ़े तो चुपचाप पड़ा रहा।
मगर जिसे गुदगुदी हो रही हो वो चुप भला कैसे रह सकता था। <clears throat> चेक करने के बाद उसके पोज में बैठे डॉक्टर ने चेहरा ऊपर उठाकर कहा, इंस्पेक्टर, जिंदगी और मौत के बीच झूल रहा है ये शख्स, हिल डुल सकता है मगर धड़कनें गायब है। <clears throat> देखो, कतली ने भौहें मटकाई, क्या मर्डर है? Your honour, वकील ने किताब में देखते हुए कहा, तीन सौ दो को तो बड़ी सफाई से गच्चा दे गया ये, मगर तीन सौ सात में लपेटा जा सकता है। गुड, इंस्पेक्टर खुश हो गया। कतली से बोला, मिस्टर कतली जी, मैं तुम्हें इसकी हत्या करने की कोशिश के इल्जाम में गिरफ्तार करता हूँ। कितने दिन के लिए? कतली ने दोनों हाथ आगे बढ़ाए। दुनिया की कोई अदालत मुझे सजा नहीं दे सकती। इंस्पेक्टर ने हवा में हाथ नचाकर उसे काल्पनिक हथकड़ी पहनाई और कतली उसके पीछे पीछे ऐसे चल दिया जैसे वाकई हाथों में हथकड़ी हो। डॉक्टर आल्हा से अपनी धड़कनें चेक करता और वकील किताब पढ़ता उनके पीछे था। लाश जहां की तहीं पड़ी रह गई। पापा, अशोक के बारे में जो सच है वो आपने कमिश्नर साहब को क्यों नहीं बताया? हमें मालूम था तुम रास्ते में ये चर्चा किए बगैर नहीं रहोगी, एम्बेसडर स्वयं ड्राइव करते दिवेचा ने कहा, इसलिए ड्राइवर को साथ नहीं लाए। तुम भी याद रखना, अशोक ठीक है और ये रहस्य किसी को नहीं बताना। क्यों? मारे आश्चर्य की रसीम का बुरा हाल हो गया था। इसी में अशोक की भलाई है। मैं समझा नहीं। पहली बात, दिवेचा उसे समझाने वाले लहजे में कहते चले गए, जिस दिन कानून को यह पता लग गया कि वो एलिफेनिया का मरीज नहीं है, उसी दिन शिंदे मर्डर केस की सुनवाई शुरू हो जाएगी। इस केस में अशोक के खिलाफ इतने पुख्ता सबूत और गवाह हैं कि दुनिया की कोई ताकत उसे फांसी से नहीं बचा सकती। याद रहे, ये प्रामाणिक नहीं है कि शिंदे को मर्डर करते वक्त भी वो एलिफेनिया का शिकार था। अब वाक रह गई रसी। दूसरी बात, दिवेचा कहते चले गए, यदि ऑर्गेनाइजेशन को भनक लग गई कि मरने से पहले प्रिया हमें ये रहस्य बता गई है, तो उनका कहर पागलखाने में ही अशोक पर टूट पड़ेगा। ये नहीं माना जा सकता नसीम कि उनकी पहुंच पागलखाने में नहीं होगी। मुमकिन है ट्रीटमेंट की आड़ में वहां कुछ ऐसा किया जाए कि अशोक आज पागल नहीं है तो वो सचमुच कल पागल हो जाए। इसका मतलब तो ये हुआ कि हम सारी जिंदगी अशोक को पागलखाने में तड़पता रहने तो छोड़ने के लिए मजबूर है। हालात वाकई पेचीदा है, एक तरफ खाई है दूसरी तरफ कुआं। अशोक को ठीक सिद्ध करते हैं तो रास्ता फांसी तक पहुंचता है, यूं ही रहने देते हैं <clears throat> तो जिंदगी पागलखाने में गुजार देने के अलावा कोई चारा नहीं है। नहीं, रसीम के दांत बेच गए। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। इतनी आसानी से ऑर्गेनाइजेशन अपनी फतह का परचम नहीं फहरा सकता पापा। अब किसी कीमत पर न अशोक अपने कदम वापस खींच सकता है और न मैं उसे हार कर बैठने दूंगी। माँ जी और रितु के खून की एक एक बूंद का हिसाब लिया जाएगा। हम उसी प्रयास में लगे हैं। आप शायद तुम नहीं जानती, इस वक्त जो शख्स चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पर बैठा है वो ऑर्गेनाइजेशन का दुश्मन माना जाता है। वो किसी एक पार्टी का नहीं है, बल्कि छोटी छोटी पांच पार्टियों के समर्थन से चीफ मिनिस्टर बना है और इन पार्टियों ने उसे इसी शर्त पर समर्थन दिया है कि वो स्टेट में ऑर्गेनाइजेशन का सफाया करेगा। ओह, रसीम का लहजा व्यंग से सराबोर हो उठा। इतने सबके बावजूद ऑर्गेनाइजेशन इतना मजबूत है, उसकी जड़ें समाज में बहुत गहरे तक फैल चुकी है रसीम। टाइम तो लगेगा ही उन्हें उखाड़ फेंकने में, लेकिन चीफ मिनिस्टर प्रयत्नशील है। शायद इसीलिए आज के कांड की रिपोर्ट लेने हमें बुलाया है। कहानी के साथ दिवेचा ने एम्बेसडर मुख्यमंत्री निवास के पार्किंग में रोकी। रसीम को वहीं इंतजार करने के लिए कहकर वे बाहर निकले। मैं पागल हूं, मैं पागल हूं, मैं पागल हूं, डॉक्टर इस तरह रटे जा रहा था जैसे भक्त भगवान का नाम रटे। क्या हुआ डॉक्टर? इंस्पेक्टर ने पूछा। आप कत्ल के इल्जाम में फंसे बेगुनाह की तरह एक ही वाक्य क्यों भजे जा रहे हैं? इंस्पेक्टर साहब, उसने नाक पर सरक आए चश्मों को दुरुस्त रखते हुए कहा, मैं पागल खाने से निकलने की धांसू स्कीम पर काम कर रहा हूं। पागल खाने से निकलने की आइसक्रीम? कतली बंदर की तरह कूद कर उनके बीच पहुंचा। बोला, मुझे भी बताओ डॉक्टर, मैं भी इस नर्क जैसी जगह से फरार होना चाहता हूँ। डॉक्टर ने होठों पर उंगलियां रखकर चुप रहने का इशारा किया। आंखें चौड़ाकर चारों तरफ देखा। प्लेग्राउंड में अनेक पागल और वार्डन नजर आ रहे थे। सब अपने में मस्त, किसी को किसी से मतलब नहीं। संतुष्ट होने के बाद फुसफुसाते स्वर में बोला, धीरे बोलो कतली जी, स्कीम की भनक किसी और को लग गई तो गोबर गुड हो जाएगा। अब कतली जी भी फुसफुसाए, आइसक्रीम बताओ डॉक्टर। जो बार बार कहे कि मैं पागल नहीं हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, उसे साले सब पागल समझते हैं और डाले रखते हैं इस नर्क में। सोचो, जब ये भजूंगा कि मैं पागल नहीं हूँ तो वे समझ जाएंगे कि मैं पागल नहीं हूँ और खुद बाहर छोड़ आएंगे। <laughs> धासु इसकी आखिरी शब्द उसने ठहाका लगाकर जोर से कहे थे। और वाकई इंस्पेक्टर, कतली ने इंस्पेक्टर से कहा, आइसक्रीम धांसू है, क्या कहते हो? कतली का वाक्य सुनने के बाद इंस्पेक्टर ने वकील से पूछा, आपकी क्या राय है वकील साहब? Your honour, डॉक्टर का इकबाल बयान खुद साबित करता है कि ये पागल है, इसलिए मैं दरख्वास्त करता करूंगा कि इसे पागल खाने में कैद रखा जाए। अबे वो वकील, शायद समर्थन न मिलने के कारण डॉक्टर भड़क गया। पागल होगा तू, तेरा बाप, तेरे बाप का बाप, तेरे बाप के बाप का बाप का बाप, फिर उसका बाप, उसके बाप बाप डॉक्टर। इंस्पेक्टर ने कहा, हनुमान की पूंछ क्यों बना रहा है बात को? एक बार कह दे तेरा सारा खानदान पागल, मामला खत्म। हाँ वही मतलब था मेरा। डॉक्टर ने वकील की तरफ आंखें निकाली। तेरा सारा खानदान पागल, साले मुझे पागल कहता है। वकालत की पढ़ाई भी कोई पढ़ाई थी जिसे पढ़ता पढ़ता तू पागल हो गया। हरे को your honour समझता है साला, ऐसे बात करता है जैसे कोर्ट में खड़ा हो। नहीं, वकील ने चीट कर कहा, पढ़ाई तो सिर्फ डॉक्टरी होती है जिसे पढ़ता पढ़ता तू यहां तक पहुंच गया। बिल्कुल गलत, मैं पढ़ता पढ़ता नहीं, ऑपरेशन करता करता आया हूं। एमबीबीएस पास कर चुका था, एमडी की तरफ बढ़ रहा था। सीनियर डॉक्टर ने एक मरीज की खोपड़ी पर एक घूसा रसीद किया, <clears throat> कहा अगर तेरी खोपड़ी कोई इस तरह खोल दे। उसके बाद उन्होंने मेरा चेकअप किया और यहाँ भेज दिया। That's all your honour, वकील ने ऐसी मुस्कान के साथ इंस्पेक्टर से कहा जिसे भारी कामयाबी मिली हो। मैंने डॉक्टर साहब को जानबूझकर उत्तेजित किया और ये फंस गए। खुद अपने पागल होने की केस हिस्ट्री कोर्ट में बता बैठे। इसके बाद इन्हें एक सेकंड के लिए भी पागल खाने से बाहर भेजना समाज के लिए खतरा पैदा हो सकता है। अबे वो वकील, कतली गुर्राया, ये कोई कोर्ट है जो तू दलीलों पर दलीलें झाड़े जा रहा है? और ये उसने इंस्पेक्टर की तरफ इशारा किया, साला जासूस बना फिरता है, शर्लक होम्स समझता है खुद को। शर्लक होम्स नहीं, जेम्स बॉन्ड। इंस्पेक्टर ने सीना चौड़ाया, फाइटिंग का मास्टर, लड़कियों का रसिया। हाँ, वही जासूसी उपन्यासों ने साले का दिमाग खराब कर दिया। अच्छा भला पुलिस में इंस्पेक्टर था, उपन्यास पढ़ पढ़ कर जासूसी का ऐसा शौक चढ़ाया कि नौकरी से इस्तीफा दे दिया। प्राइवेट डिटेक्टिव एजेंसी खोल ली, जासूस बन बैठा और शरीफ आदमियों को देश का दुश्मन कहकर, स्मगलर बताकर, आतंकवादी कहकर ठोकने लगा। सरकार ने पकड़ा, सीएमओ ने जांच की, पागलपन का सर्टिफिकेट है मेरे पास। इंस्पेक्टर ने कहा, सीएमओ की रिपोर्ट के मुताबिक मेरा दिमाग सनक गया है, खतरनाक किस्म के हैं, वैसे होते हैं तो खुले कैसे छोड़ दिए जाते, सेल में न रखे जाते। आपकी बात दुरुस्त है कतली जी, डॉक्टर ने कहा। कतली जी, हम आपको इसलिए कहते हैं क्योंकि खुद को कातिल कहने की बीमारी लग गई है आपको। ठीक ठाक लोग कत्ल करने के बावजूद कहते हैं कि उन्होंने कत्ल नहीं किया। एक आप है, बीवी का मर्डर क्या हुआ कि खुद ही को उसका कातिल कहने लगे, जबकि पुलिस के मुताबिक कत्ल आपने नहीं किया। बता, दिमाग की जांच तक जा पहुंची। सीएमओ ने मुझे तो सीएमओ ने ही पागल लगता है योर ऑनर, मुझे तो ये सीएमओ ही पागल लगता है। काफ़ी चिंतन के बाद वकील का उठा, जिससे देखो पागलपन का सर्टिफिकेट पकड़ा देता है। लगता है एक एक करके सबको यहाँ भेज देगा, अकेला रह जाएगा। बाहर आदमी ने जरा सी कायदे की बात की नहीं कि पकड़ा देता है सर्टिफिकेट। अब मेरा ही केस ले लो, एलएलबी कर चुका हूँ, एलएलबी की तैयारी थी। कोर्ट के बाहर भी अगर मैं लोगों को योर ऑनर या मिलॉर्ड कहता हूँ तो क्या गलत कहता हूँ, क्या अपमान करता हूँ किसी का? मगर नहीं, कोई मेरे नज़रिए से नहीं सोचेगा, बस उठाया और भेज दिया यहाँ। अरे भाई, पागल वो होता है जो लोगों का अपमान करे, उन्हें ईंट पत्थर मारे, या वो जो हर एक का सम्मान करे, इज्जत दे उन्हें। इसलिए मैं बार बार कहता कहा करता हूँ, पागल हम लोग नहीं, वे लोग नहीं जो इस चार दीवारी में रहते हैं, बल्कि पागल तो वे हैं जो बाहर घूम रहे हैं। डॉक्टर ने टेलीस्कोप से अपनी धड़कनें सुनते हुए कहा, अजीब चलन है साला, किसी ने जरा सी कायदे की हरकत की नहीं कि डाल दिया लाकर यहाँ पागल खाने में। अब तुम्हारी बताओ, उस सीनियर डॉक्टर ने मरीज की खोपड़ी खोल दी, मगर वो ठीक था। मैंने साले की खोपड़ी पर एक जड़ दिया तो पागल हो गया। जमाने का दस्तूर निराला है। एक सुर में तीनों का समर्थन मिला उसे। अगर हम इसी तरह सुर से सुर मिलाए रखकर, जैसे नब्ज और दिल की धड़कन का सुर मिला रहता है, सबसे कहें कि हम पागल हैं तो किसकी मजाल है कि हमें पागल सिद्ध कर दे। डॉक्टर कहता चला गया, मुझे यकीन है इस स्कीम पर काम किया जाए तो एक दिन वो लोग पागल खाने से बाहर भेजने पर हमें मजबूर हो जाएंगे। बात ठीक है योर ऑनर, वकील ने कहा, हम आपके साथ हैं। चारों ने इस तरह हाथ पर हाथ रखकर कसम खाई जिसे देश को आज़ाद कराने के लिए क्रांतिकारी खाया करते थे। उसके बाद उस पेड़ के नीचे से उठे जिसकी छांव में बैठे थे और प्लेग्राउंड में मौजूद हर शख्स को बताने लगे कि हम पागल हैं। चिलचिलाती धूप में बैठा अपने कपड़ों से जो ढूंढ कर खाता एक शख्स उनकी बात सुनकर बोला, पागल तो हैं ही साले, इतनी सीक्रेट बात सबको बताते फिर रहे हैं। मैं ट्रेन अशोक ने गैलरी से गुजर रही मैटन को पुकारा। मैट्रेन ठिठकी, मेरी बात सुनो, अशोक ने कहा, सुप्रिटेंडेंट से बात कराओ मेरी, उसे बताना मैं चाहता हूँ कि मैं पागल नहीं हूँ। मैं ट्रेन फलों में रुक गई थी तो हौले से मुस्कुराकर आगे बढ़ गई। अशोक अपने सेल में था। लोहे वाले गेट की सलाखें पकड़े वो मैटन को जाते देखकर चिल्लाया, मेरी बात क्यों नहीं सुनती तुम? इलेक्ट्रिक शॉक दे देकर तुम लोग मुझे सचमुच पागल कर दोगे। मुझे बाहर भेजो, मैं पागल नहीं हूँ। ये लो, गैलरी में ठीक ठाक था कतली बोला, गलत लाइन पकड़े बैठा है ये। अशोक झुंझला कर रह गया। सलाख पर बहुत जोर से घूसा मारा उसने।
Your honour, वकील ने कतली से कहा, हर आदमी हमारी तरह ब्रिलियंट नहीं हो सकता जो इस नर्क से निकलने के लिए सही रास्ता एडॉप्ट करे। अब इसी को लो, अशोक शाह है, कपड़ा उद्योग के किंग धीरू शाह की आंख का तारा। आँख ही न रही तो भला तारा बाहर कैसे रहता। सुना है ठकराल से टकरा बैठा, मर्डर कर दिया उसके एक चमेऊ का। बस आप हंसाया, अपनी कल्पनाओं से बढ़कर एक से एक लाजवाब कहानी सुनाता है। मर्डर मिस्ट्रिया का तो मास्टर है पट्ठा। वाकई इंस्पेक्टर खुश हो गया, दौड़कर उसके दरवाजे पर पहुंचा। बोला, अशोक साहब, मुझे मर्डर मिस्ट्री का जबरदस्त चस्का है। ये पागल खाने के अफसर साले सुनते नहीं, उपन्यास मांगता हूँ नहीं देते। अब आप आ गए हैं, भाड़ में जाए साले, आप मुझे कोई स्टोरी सुनाइए। अशोक देखता रह गया उसे, बल्कि उन्हें देखने मात्र से चारों नमूने नजर आते थे। अशोक पर कुछ कहते ना बन पड़ा। डॉक्टर दरवाजे के निकट आया, बोला, इस नर्क से निकलने की फिराक में हम भी है, मगर तुम गलत लाइन से चिपक गए हो। चीख चीख कर पागल कहो खुद को, साले खुद छोड़ देंगे। डॉक्टर, कतली ने कहा, सारे पागल खानों को अपनी आइसक्रीम खिलाएगा क्या? तुम चुप रहो कतली जी, इंस्पेक्टर अशोक की तरफ इशारा करके बोला। इनके सामने न पीही के सोरबे साले बगैर कत्ल किए कतली जी बन गए। इन्होंने सचमुच कत्ल कर रखा है। आप मेरे अन्नदाता हैं, आप जैसे लोग कत्ल ना करें तो धंधा ही चौपट हो जाए हम जैसे जासूसों का। भूखे मरने लगे। जब कोई कत्ल ही नहीं होगा तो इन्वेस्टिगेशन क्या खाक करेंगे? अगर हमें अपनी रोजी रोटी चलानी है, लोगों को अपने कर्तव्य दिखाने हैं, टैलेंट दिखाने हैं, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एक लाश, और लाश के लिए ज़रूरी है एक कातिल। क्यों वकील साहब, गलत फरमाया कुछ? मैं गलत कैसे कह सकता हूँ इंस्पेक्टर साहब, खुद मेरी रोजी रोटी इन्हीं पर डिपेंड है। आखिर क्रिमिनल लॉयर हूँ, न ये कत्ल करे न मुझे कोर्ट में इन्हें बेगुनाह साबित करने का ठेका मिले। पैर पकड़ लो वकील साहब, रोजी रोटी यूं ही चलाए रखना चाहते हो तो पैर पकड़ लो इनके। कहने के साथ इंस्पेक्टर ने नीचे बैठकर सचमुच सलाखों के बीच से हाथ डालकर अशोक के पैर पकड़ लिए। वकील ने फौरन लपक कर उसका अनुसरण किया। कतली और डॉक्टर एक दूसरे को इस तरह देख रहे थे जैसे पूछ रहे हो कि ये काम उन्हें करना चाहिए या नहीं। अशोक बुरी तरह हकबकाया हुआ था। इंस्पेक्टर ने कतली से कहा, बगैर कत्ल किए खुद को कातिल कहने से शोहरत नहीं मिलेगी कतली जी। सचमुच मर्डर का कीर्तिमान स्थापित करना चाहते हो तो गुरु बना लो इन्हें, सचमुच का कत्ल करने के गुर सिखा देंगे। और डॉक्टर, वकील ने कहा, तुम खड़े खड़े कतली जी का मुंह क्या ताक रहे हो? कत्ल ही नहीं होंगे तो पोस्टमार्टम किससे करोगे? हरे हरे नोट एक्सीडेंट से मरे लोगों के नहीं, कत्ल हुए लोगों की लाशों से निकलते हैं।
और उन दोनों ने भी दनाक से नीचे बैठकर अशोक के पैर पकड़ लिए। Your honour, वकील ने अशोक से कहा, यहाँ से निकल भी गए तो आपके बगैर हमारे कारोबार नहीं चल सकते। हमें अपनी शरण में लीजिए, आशीर्वाद दीजिए, विश्वास दिलाइए कि आप कत्ल करते रहेंगे। बौखलाया हुआ अशोक उनसे <clears throat> पीछा छुड़ाने के बारे में सोच ही रहा था कि जाने किसने दोनों टांगे खींच दी। वो धड़ाम से सेल की जमीन पर गिरा। इधर दिवेचा ने फड़के के महीना मांगने से लेकर प्रिया की मौत तक का पूरा वृतांत संक्षेप में उन्हें सुनाया। हालांकि दिवेचा ने ये नहीं बताया कि अशोक वास्तव में एलिफेनिया का शिकार नहीं हुआ है, फिर भी पूरा किस्सा सुनाते हुए सुनते हुए चीफ मिनिस्टर का चेहरा विषाद में डूब गया। दिवेचा के चुप होने पर एक गहरी सांस ली और बोले, बड़ी दर्दनाक कहानी है अशोक की, बल्कि पूरे परिवार की और साथ ही ऑर्गेनाइजेशन की दरिंदगी की। खैर, अब क्या सोचते हो? जगवाल झिंगड़ा को उसके किए की पूरी सजा मिलेगी सर। दिवेचा के दांत स्वच्छता भींचते चले गए। मैं कमिश्नरी साहब से कमिश्नर साहब से इसी पर डिस्कस कर रहा था कि आपका मैसेज मिला। यही पता लगा था इस मामले को लेकर तुम भावनाओं में बह रहे हो। बता चुका हूँ सर, वो परिवार से मेरा कितना करीबी रिश्ता। नहीं मिस्टर दिवेचा, ये ठीक नहीं होगा। जी, जी तुम्हारा ट्रांसफ़र हम तत्काल आदेश से पूना कर रहे हैं। न, नहीं, चीख निकल गई दिवेचा के हलक से। ये ये नहीं हो सकता सर, ऐसा कैसे हो सकता है? उन्होंने साफ परिवार को तबाह, इसलिए ट्रांसफ़र किए जा रहे हो। चीफ मिनिस्टर ने शांत और समझाने वाले लहजे में कहा, भावनाओं के आवेग में तुम ऐसा कदम उठा सकते हो भविष्य में जिसका जवाब देना हमारी सरकार के लिए मुश्किल हो जाएगा। सर, मैं यकीन दिलाता हूँ ऐसा कोई काम नहीं होगा। दिवेचा लगभग गिड़गिड़ा उठे। ना पहले कभी गैर कानूनी काम किया है ना अब करूँगा, मगर प्लीज़ ट्रांसफ़र मत कीजिए, <clears throat> इससे तो समाज में गलत मैसेज आएगा। लोग कहेंगे देखिए ऑर्गेनाइजेशन की ताकत, जो एसएसपी कुछ कर सकता था हाथे हाथ उसका ट्रांसफ़र करा दिया। ये मैसेज तब जाएगा जब वहाँ किसी ढीले आदमी को एसएसपी का चार्ज दिया जाएगा, मुलजिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई ना हो। मुख्यमंत्री कहते चले गए, वहाँ तुमसे ज़्यादा काबिल आदमी भेजा जाएगा और यकीन दिलाते हैं बहुत जल्द मुलजिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होती देखोगे। फर्क सिर्फ ये होगा कि वह आदमी जज्बातों से काम नहीं लेगा। म- मगर सर, इधर जो चार्ज तुम्हें दिया जा रहा है वो भी कम महत्व का नहीं है। मुख्यमंत्री का एक एक शब्द नपा तुला था। एक हफ्ते के बाद पूना में <clears throat> प्रधानमंत्री की रैली है। तैयारियां जोर शोर से चल रही है। खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आतंकवादी सक्रिय है, अतः उनकी सुरक्षा का इंतजाम कड़े से कड़ा करना है। कल ही वहाँ कल की कल जाकर इंतजाम की बागडोर तुम अपने खुद हाथ में संभाल लो। सर समझने की कोशिश कीजिए सर, ये कदम। मिस्टर दिवेचा, पहली बार मुख्यमंत्री के मुंह से सख्त स्वर निकला। समझने की कोशिश तुम्हें करनी चाहिए। हमें एक इलाका नहीं पूरा स्टेट देखना है, सरकार चलानी है, अपोजिशन के सवालों का जवाब देना है। गिलाड पर छापे के कारण पहले से कुछ कम छिछालेदार नहीं हो रही है। क्या मिला वहाँ? नरम लहजे में बात केवल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम तुम्हें एक काबिल अफसर मानते हैं, शायद इसलिए कम महत्व का चार्ज नहीं दिया। पीएम की सुरक्षा का इंचार्ज बनाना बड़ी बात है। हत्याकांडों का क्या है, होते रहते हैं। अगर ये भाषा नहीं समझते तो यूँ समझो कौन से अफसर से कब कहाँ क्या काम लेना है, ये सोचना हमारा काम है। तुम्हारा ट्रांसफ़र पूरा हो चुका है, चार्ज लेना चाहो तो कल जाकर ले लो, दिक्कत है तो रिजाइन लिख दो। एक लफ्ज नहीं फूटा दिवेचा के मुंह से। चीफ मिनिस्टर की तरफ देखते रह गए हो। अब तुम यहाँ से जा सकते हो, हमें और भी काम करने हैं। कहने के साथ उन्होंने मेज पर रखी ढेरों फाइलों में से एक फाइल उठाकर खोल ली। दिवेचा के पास बाहर निकल जाने के अलावा अब कोई चारा नहीं था। गुस्से की जाति के कारण बुरी तरह कांपते वे चले गए। चीफ मिनिस्टर ने कुर्ते के जेब से सेलुलर फोन निकाला, जल्दी जल्दी एक नंबर रिंग किया। कनेक्शन कनेक्ट होते ही बोला, मैं बोल रहा हूँ भाई जी। ओह चीफ मिनिस्टर साहब, कहिए क्या रहा? वो हो गया जो आप चाहते थे। बहुत फड़फड़ाया बेचारा। सोचा था प्यार नाल काम निपटा लेंगे, मगर जब देखा वो उतना बोल रहा जितना एक एसएसपी को नहीं बोलना चाहिए, तो अपने तेवर दिखाए। हिंदी में समझाया कि एसएसपी एसएसपी होता है, चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर। भला एक पुलिस अफसर की क्या हैसियत कि हुक्म सुनने के बाद चू चा करे। दूसरी तरफ से केवल इतना कहा गया, गुड, अब तो मेरी सरकार को खतरा नहीं है ना? नहीं, बल्कि जिस पार्टी के पांच विधायक तुमसे अपना समर्थन वापस लेने वाले थे, कल वे अपनी पार्टी छोड़कर तुम्हारे पार्टी में शामिल हो जाएंगे। विधानसभा में तुम्हारी ताकत में और वृद्धि होगी। कैसी बात कर रहे हैं भाई जी? चीफ मिनिस्टर के चेहरे पर रौनक आ गई। आप काम बताएं और ना हो, ऐसा कहीं हो सकता है? विजिट पर पागल खाने जा रहा हूँ, वहाँ का कोई काम हो तो बताइए। क्या कहा? पागल खाने? कब? बस आपसे बात करने के बाद निकल पड़ूंगा। वहाँ से अनियमितताओं की शिकायतें मिल रही है। सुना है मेंटेनेंस के लिए जितना पैसा भेजा जाता है अस्सी परसेंट जिम लिया जाता है। न मरीजों को ठीक खाना दिया जाता है, न वे दवाएं जिनकी ज़रूरत होती है। बिस्तरों तक में हेरा फेरी की खबरें हैं।
ये प्रोग्राम पहले बनाना चाहिए था चीफ मिनिस्टर, गोल्डन चांस हाथ से निकलवा दिया तुमने। ऐसा क्या हो गया भाई जी? लेफ्टिनेंट भी वही है, दिवेचा को साथ ले जाते तो मजा रखता। आखिर होने वाला दामाद है उसका। और हाँ, सुना है उसकी बेटी भी साथ है, वो भी जाती। दोनों अपनी आंखों से लेफ्टिनेंट की दुर्गत देखते तो बात ही और होती। पता नहीं लोगों को ऐसा सीन दिखाने में हमें क्या मजा आता है। मगर तुमने लेट बताया। लेट कहाँ भाई जी, अभी हुक्म दे तो उन्हें ले जा सकता हूँ। आखिर चीफ मिनिस्टर हूँ और वो सरकारी अफसर, हमारी नहीं सुनेगा तो नौकरी कैसे कर सकता है। अभी वापस बुलवा लेता हूँ उसे। ऐसा हो जाए तो रंगत आ जाए चीफ मिनिस्टर। बस आप समझो भाई जी, रंगत आ ही गई। और सुनो, सुप्रिटेंडेंट से कहना लेफ्टिनेंट का खास ख्याल रखे, जल्दी ठीक होने की उम्मीद ना हो तो किसी काबिल डॉक्टर से ऑपरेशन करा दे उसके दिमाग का। समझ रहे हो ना? समझ गया भाई जी, अच्छी तरह समझ गया। इतना समझदार ना होता तो इस कुर्ती कुर्सी तक कैसे पहुंच जाता। लेफ्टिनेंट का इतना ख्याल रखा जाएगा जितना पहले भी कभी किसी का नहीं रखा गया होगा। और उसके दिमाग का ऑपरेशन तो वह हुआ ही समझे। अब इतना तो आप जानते ही हैं, ऑपरेशन कामयाब होने की गारंटी कोई नहीं ले सकता। तो बुलाओ विवेक और उसकी बेटी को, हम फिर बात करेंगे उनसे। कहने के साथ कनेक्शन डिस्कनेक्ट कर दिया गया। चारों एक पेड़ पर चढ़े आसपास की शाखों पर बैठे थे। प्लेग्राउंड पर युद्ध स्तर पर <clears throat> काम चल रहा था। वार्डन्स सकली बिखेर रहे थे, अटेंडेंस छिड़काव कर रहे थे, फूलों से सजाया जा रहा था ग्राउंड को। लगभग सभी पागल धुले और साफ कपड़ों में नजर आ रहे थे। मैट्रन्स, असिस्टेंट, सुप्रिटेंडेंट आदि अफसर भागे फिर रहे थे। उस नज़ारे को देखकर कतली का उठा, ये चक्कर क्या है? जहन्नुम को जन्नत बनाने में क्यों लगे हैं? ये सबको नए नए कपड़े, बिस्तरों पर गहरे धुली हुई चादरें, ये साफ सफाई, पागल तो नहीं हो गया पागल खाने का स्टाफ? कतली जी, डॉक्टर ने कहा, ये मिनट मिनट में भूलने की बीमारी बहुत बुरी है तुम्हारी। क्या भूल गया? बताया तो था चीफ मिनिस्टर साहब आने वाले हैं। क्यों? इंस्पेक्टर ने पूछा। सीएमओ ने सर्टिफिकेट पकड़ा दिया क्या? Your honour, वकील बोला, दिमाग से काम लो। वो होता तो हम यहाँ क्यों होते? मगर उतना तो पता है ना जितना बताया गया है। डॉक्टर अपनी धड़कनें चेक करता हुआ बोला, वे यहाँ की साफ सफाई, हम लोगों के रहने पहनने खाने और गाने का स्टैंडर्ड देखने आ रहे हैं। अस्पताल का रखरखाव देखेंगे, दवाइयों का स्टॉक भी चेक कर सकते हैं। चीफ मिनिस्टर ठहरे, कुछ भी कर सकते हैं।
लेकिन योर ऑनर, जिस तरह तैयारियां की जा रही है उससे तो साफ पता लग जाएगा कि सब आज ही किया गया है। रोज ऐसा नहीं रहा। मजा आ गया, पकड़े जाएंगे साले। नहीं वकील साहब, इंस्पेक्टर ने कहा, जो तुम्हें नज़र आ रहा है वो उन्हें नज़र नहीं आएगा। क्यों? अबे तो एक पागल है और ये चीफ मिनिस्टर, दोनों की नज़रों में फर्क होगा कि नहीं? छोड़ इंस्पेक्टर, इसको समझ में नहीं आएगा, कतली ने कहा। आज तक मेरी समझ में नहीं आया कि मरने के बाद मेरे दादा ने हिंदुस्तान में इतनी इमारतें कैसे बनवा दी। मरने के बाद इमारतें बनवा दी, ऐसा कैसे हो सकता है? हुआ, सोलह आने हुआ। कैसे हुआ? वहीं तो सस्पेंस है। वो दिल्ली का राष्ट्रपति भवन, मुंबई का गेटवे ऑफ इंडिया, हैदराबाद की चार मीनार, सब मेरे दादा ने मरने के बाद बनाए। ताजमहल स्लिप हो गया तेरे दिमाग से? नहीं, कतली ने पूरी संजीदगी के साथ कहा, वो शाहजहां ने बनवाया था मरने से पहले। मरने के बाद कुछ करना क्या मुश्किल है? डॉक्टर बोला, भूत बनो और कह डालो। मुश्किल काम तो मेरे दादा क्या करते थे, उनके ज़माने में कभी सूखा नहीं पड़ा। इधर किसान आते, मेरे दादा से कहते और दादा बारिश करा देते। बारिश करा देते? धुआंधार बारिश कैसे भला? एक लाठी थी उनके पास, उठाई, बादलों से छेड़छाड़ की और हो गई बारिश। कोरी गप, इंस्पेक्टर ने कहा, इतनी लंबी लाठी हो ही नहीं सकती। वकील बोला, थी your honour, मैं चश्मदीद गवाह हूँ। तू कैसे कह सकता है? इसके दादा उस लाठी को हमारे घर में ही रखते थे। ओ मारा इंस्पेक्टर की दुम को मिला हाथ। खिलखिलाते हुए डॉक्टर ने हाथ आगे बढ़ाया। दूसरी डाल पर बैठा वकील भी हाथ मिलाता हुआ खिलखिलाकर हंसा। अब इंस्पेक्टर को ताव आ गया, बोला, मेरे दादा के पास एक मोमबत्ती थी। इसमें क्या बड़ी बात हो गई, मोमबत्ती तो सभी के दादाओं के पास होती थी। वो मोमबत्ती ऐसी थी जिसे लेकर मेरे दादा रात के वक्त समुंदर में उतर जाते थे। तुम समझ सकते हो, वहाँ अंधेरा होता था, उन्हें रत्नों की तलाश होती थी। बस मोमबत्ती जलाई और तलाश शुरू। इस मोमबत्ती की रोशनी में बड़े बड़े कीमती रत्न समुंदर से निकाल कर लाए मेरे दादा। ये नहीं मान सकते, कतली ने कहा, भला सुंदर समुंदर के अंदर मोमबत्ती कैसे जल सकती है? डॉक्टर बोला, गैस का हंडा कहा था, इमरजेंसी लाइट कहा था, मैं कहता हूँ बल्ब या ट्यूब भी कह देता तो मान लेता। डॉक्टर बोला, अगर तू गैस का हंडा कहता, इमरजेंसी लाइट कहता, मैं कहता हूँ बल्ब या ट्यूब भी कह देता तो बात को एक गिलास पानी के साथ हलक से उतार लेते, मगर मोमबत्ती हरगिज नहीं, पानी में जल ही नहीं सकती।
अट गया इंस्पेक्टर। जलती थी your honour, वकील ने बहुत संजीदगी से कहा, मोमबत्ती को बुझा ही लो, तुम लाठी छोटी कर लो, मैं मोमबत्ती बुझा लेता हूँ। वकील और डॉक्टर सब पका गए। कतली ने जोर से ठहाका लगाया, बोला, ये हुआ नहले पे दाला, मेरे से मुकाबला करने चले थे साले, मिला पैर। कहने के साथ उसने पैर इंस्पेक्टर की तरफ बढ़ाया। उस वक्त इंस्पेक्टर उससे पैर मिलाने की कोशिश कर रहा था, जब डॉक्टर ने कतली की ओर और वकील ने इंस्पेक्टर की ओर जोर से धक्का दिया। दोनों पके आमों की तरह पेट से नीचे गिरे। चीफ मिनिस्टर के चारों तरफ दो वृत्त बनाए गए थे। <clears throat> पहला उससे भी कदम दूर पागल खाने के अटेंडेंट का खतरनाक किस्म के बीस अटेंडेंट्स थे। हाथों में वे हंदर थे जिनकी फटकार तक से पागल डरते थे। दूसरा घेरा सशस्त्र पुलिस वालों का था, चीफ मिनिस्टर से केवल दस कदम दूर। चीफ मिनिस्टर के दाईं तरफ सुपरिटेंडेंट था, बाईं तरफ दिवेचा, रसीम पीछे पागल खाने के स्टाफ के साथ चल रही थी। दिवेचा का चेहरा सपाट होने के बावजूद मजबूरी साफ झलक रही थी। रसीम की आंखें अशोक को ढूंढने का प्रयत्न कर रही थी। काफिला इस वक्त प्लेग्राउंड से गुजर रहा था। अटेंडेंस और पुलिस वाले चीफ मिनिस्टर के कदम से कदम मिलाए दूरी बनाए रखकर चल रहे थे। पागल मैदान में दूर दूर खड़े काफिले को देख रहे थे। जो घेरे के रास्ते में आता उसे अटेंडेंस के कोडे को देख रहे थे। जो घेरे के रास्ते में आता उसे अटेंडेंस के कोडे की फटकार से डांट कर या धकेल कर हटा देते। कई पागल ऐसे थे जिन्हें काफिलों से कोई मतलब नहीं था, अपनी उटपटांग हरकतों में मग्न थे वे। जैसे जू खाने वाला अपने नए लिबास से जुए तलाश करने वाले की नाकाम कोशिश कर रहा था। पतंगबाज अभी मैदान में खड़ा काल्पनिक पतंग में कभी ठमकी मारता, कभी जोर जोर से खींचने लगता था। एक अन्य अच्छी भली दो टांगे होने के बावजूद एक टांग पर फुदकता फिर रहा था। क्यों, ये वही जाने। उनकी हरकत देखते चीफ मिनिस्टर के होठों पर मुस्कान आए बगैर न रही। सुप्रिटेंडेंट के पास चलते उसने पूछा, ये लोग इसी तरह खुले में घूमते रहते हैं? पागल अनेक किस्म के होते हैं सर, कदम से कदम मिलाए सुप्रिटेंडेंट ने कहा। कुछ सनकी, कुछ क्रेक, कुछ होते तो पूरी तरह पागल है, लेकिन खतरनाक नहीं होते, नुकसान नहीं पहुंचाते किसी को, वो लोग कुछ हानि नहीं पहुंचाते। कुछ पागल हमेशा दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं और कुछ बेहद खतरनाक होते हैं, हिंसात्मक प्रवृत्ति के। मौका मिलते ही किसी को मार डालेंगे। ऐसे लोगों को सेल्स में रखा जाता है। यूँ तो पागल पागल है, किसी का नहीं पता कब क्या कर बैठेगा। फिर भी हम खुला वातावरण देने के लिए उन्हें वहाँ छोड़े रखते हैं, लेकिन नज़र कड़े रखती है। ऐसे ही किसी ने ऐसी हरकत की जो खतरनाक श्रेणी में आती हो, उठाकर सेल में पहुंचा देते हैं।
एक पागल सिर नीचे पैर आकाश की तरफ किए खड़ा था। जाने उसे क्या सोचा, बोला, अरे देखो आज कोई बहुत खतरनाक पागल आया है, पुलिस के घेरे में है, नेता वाली ड्रेस पहन ली है साले ने। अबे चुप। हवा में ड्राइविंग कर रहे पागल ने कहा, चीफ मिनिस्टर साहब है। शुरू शुरू में ये यही कहते हैं, बिजली के झटके लगेंगे तो कहेगा मैं मिनिस्टर नहीं गुंगरा तेली हूँ। सर, सुप्रिटेंडेंट ने हल्की मुस्कान के साथ कहा, हम इनकी बात का बुरा नहीं मान सकते। चीफ मिनिस्टर बोला, मान कर करोगे भी क्या, पागल तो पागल है। कहो सुप्रिटेंडेंट साहब, एक पतले दुबले पागल की आवाज गूंजी, मेरी बीवी को नहीं लाया? चीफ मिनिस्टर ने पूछा। ये किसके बारे में पूछ रहा है? मेरी पत्नी के बारे में, सुप्रिटेंडेंट बताता हुआ झेपा। एक बार इसने उसे ऑफिस में देख लिया। पट्टे को उसी दिन से धुन लग गई कि उसकी बीवी है और मैं उसे भगा लाया हूँ। हंसी छूट गई चीफ मिनिस्टर की। बोले, बुरा नहीं मान सकते, पागल तो पागल है जी। सुप्रिटेंडेंट और ज्यादा झेपा। एकाएक चीफ मिनिस्टर ठिठका। नजर डॉक्टर, वकील, इंस्पेक्टर और कतली पर स्थिर होकर आ गई। चारों एक लाइन में खड़े थे। चीफ मिनिस्टर उनके लिबास देकर ठिठके थे। ये चारों अजीब किस्म के पागल है सर, सुप्रिटेंडेंट ने उसकी मंशा भांप कर बताना शुरू किया। इनमें से तीन हमेशा उसी ड्रेस में रहना पसंद करते हैं जो पागल होने से पहले पहने थे, यानी इंस्पेक्टर, वकील और डॉक्टर। कोई और ड्रेस हो तो भड़क उठते हैं। लाख कोशिश कर लो, नंगे रहना मंजूर, लेकिन कुछ और नहीं पहनेंगे। इंस्पेक्टर बार बार सैल्यूट देगा, वकील बात बात पर योर ऑनर या मिलॉर्ड कहेगा और डॉक्टर रहा हर वक्त अपनी धड़कन चेक करता रहता है। उसकी आई साइड वीक नहीं है, मगर मोटे लेंसों का चश्मा जरूर लगाएगा। कहता है बगैर चश्मों के डॉक्टर डॉक्टर नहीं लगता। वकील के हाथ में कानून की किताब और इंस्पेक्टर का हाल तो आप देख ही रहे हैं। और वो चौथा गुंडे की ड्रेस में रहता है, खुद को कतली कहलवाना पसंद करता है। इसकी बीवी बेवफा थी सर, पहले पड़ोसी से फंसी, फिर एक दोस्त के साथ गुलछर्रे उड़ाने लगी। पड़ोसी ने उसकी मर्डर कर दिया। पट्ठा खुद को बीवी का कातिल कहने लगा। इसका दावा है कि उसकी हत्या आलपीन से की है। आलपीन से? चीफ मिनिस्टर हंसा, जबकि असल में पड़ोसी ने उसे चाकू मारा था। वो पकड़ा गया। चाकू पर उसकी उंगलियों के निशान थे। कई चश्मदीद गवाह भी थे। केस चला, अंततः उसे जुर्म कबूलना पड़ा। जेल में आजीवन कारावास भोग रहा है, परंतु इसके दावे में कोई फर्क नहीं है। बेचारा।
पता नहीं कैसे ये चारों दोस्त बन गए। <clears throat> चौबीस घंटे साथ रहते हैं। कत्ली का काम कत्ल करना और बाकी तीनों का अपने अपने पेशे के मुताबिक उस काल्पनिक कत्ल की इन्वेस्टिगेशन करना इनका प्रिय खेल है। और वैसे इन्वेस्टिगेशन के दरमियान कभी कभी बड़ी समझदारी भरी बातें भी करते हैं। ओह, कत्ल से याद आया। कहने के साथ चीफ मिनिस्टर दिवेचा की तरफ पलटा। <clears throat> अशोक साहब भी तो यही है एसएसपी जी, दिवेचा ने धीमे से कहा। रसीम के दिल की धड़कनें बढ़ गई। अशोक शाह कहाँ है? <clears throat> चीफ मिनिस्टर ने सुप्रिटेंडेंट से पूछा। सेल में है सर, आइए। वो आगे बढ़ा, बोला, एलिफेनिया एक खतरनाक बीमारी है। <clears throat> कल्पनाएं करने वाला सचमुच कत्ल भी कर सकता है, इसलिए उसे सेल में रखा गया है। बिजली के झटकों के ट्रीटमेंट पर है। वे अशोक के सेल के बाहर गैलरी में पहुंचे। सुप्रिटेंडेंट, चीफ मिनिस्टर, दिवेचा और रसीम को देखकर अशोक चौंका। दरवाजे की सलाखें पकड़कर बोला, चीफ मिनिस्टर साहब, मेरी बातों को दूसरे पागलों की तरह मत लीजिए। यकीन कीजिए, मैं पागल नहीं हूँ, बल्कि ऑर्गेनाइजेशन की साजिश का शिकार हूँ। लगता है उनकी पहुंच यहाँ तक है। बिजली का शौक देकर मुझे सचमुच पागल करने की कोशिश की जा रही है। चीफ मिनिस्टर ने उसकी तरफ बढ़ना चाहा। सॉरी सर, सुपरिटेंडेंट ने रोक दिया। उसकी बातों में मत आइए, नजदीक जाना खतरनाक हो सकता है। तुम बकते हो, आवेश में रसीम चिल्ला उठी। किसी को कोई चोट पहुंचाई है उसने आज तक? बेटी, सुपरिटेंडेंट ने कहा, मौका नहीं दिया गया उसे। डॉक्टरों को कहना है कि बकते हैं डॉक्टर, झूठ बोलते हैं, सब के सब ठकराल के हाथों बिक गए हैं। सर, सुपरिटेंडेंट ने एसएसपी से कहा, जाने कि आपकी बेटी उसे लेकर जज्बाती हो रही है। ऐसा नहीं कि हमें उसे हमदर्दी नहीं है। मुझे यहाँ आए हर शख्स से सहानुभूति है। प्यार करता हूँ अपने हर मरीज से, क्योंकि जैसी ट्रेजेडी इनके साथ हुई, भगवान किसी के साथ वैसा न करे। परंतु ये लोग भावनाओं की सीमा से बाहर निकल चुके हैं, इसलिए हम भी भावुक नहीं हो सकते। और फिर ये नौजवान तो वैसे भी पूरे शहर की सहानुभूति का पात्र है। बड़े पवित्र मकसद के लिए अपनी जिंदगी होम कर दी इसने। अशोक ने <clears throat> जब देखा कि वे उसकी बातों को पागल की बातें समझ रहे हैं, तो सचमुच पागल की तरह चीखा, दिवेचा अंकल, आपने समझाते क्यों नहीं, कहते क्यों नहीं कि मैं पागल नहीं हूँ? उफ, आप भी पागल समझने लगे हैं मुझे। दिवेचा के मुंह से बोलना फूट सका, कसमसा कर आ गए वो। और वाकई सुप्रिटेंडेंट, चीफ मिनिस्टर ने कहा, बहुत बुरा हुआ इस नौजवान के साथ और इसी के साथ कि <clears throat> इसके पूरे परिवार के साथ बहुत बुरा हुआ। ये बेचारा पागल हो गया। उधर बदमाशों ने इसकी बहन की इज्जत लूटी, मार डाला उसे। माँ ने इसके माँ और इसकी माँ ने विरोध किया तो उसे भी खत्म कर डाला। क- क्या कह रहा है ये हरामजादे?
अशोक हलक फाड़ कर दहाड़ उठा। दिवेचा अंकल, ये क्या बक रहा है? ये नहीं हो सकता, कह दो ये झूठ है। मम्मी और रितु को हाथ भी नहीं लगा सकता कोई, कह दो ये झूठ है। रसीम की आंखें भर आई। दिवेचा भर्राए स्वर में, सॉरी सर, वे रेप नहीं कर सके थे। उससे पहले ही प्रिया भाभी ने रितु को मार डाला और उसके बाद हमारे सामने खुद को भी खत्म कर दिया। एक ही बात है, जुल्म तो हुआ। और उधर दिवेचा के शब्द अशोक के दिलो दिमाग पर गड़गड़ाती हुई बिजली बनकर गिरे। जहां का तहां जाम होकर रह गया वो, मानो खड़ा खड़ा राख के ढेर में तब्दील हो गया था। अवाक अशोक रसीम इस खौफ से <clears throat> उसकी तरफ दौड़ी कि दुख की पराकाष्ठा कहीं सचमुच उसे पागल न कर डाले। कई अटेंडेंस और पुलिस वालों ने रोकने की कोशिश की, लेकिन इंसान पर जब जुनून सवार होता है तो मौत भी सहम कर पीछे हट जाती है। सबको धकियाता वो सलाखों के नजदीक पहुंची, दोनों हाथों से उसका कंधा झिझोड़ती हुई चीखी, अशोक, मेरे अशोक द ग्रेट, होश में आओ, होश में आओ अशोक, ये कैसे हो गया? अशोक के होठों से बुदबुदाहट फूटी। फिर यही अल्फाज उसने चीख कर कहे, ये कैसे हो गया रसीम, तेरे रहते ये कैसे हो गया? और ये महसूस करते ही रसीम फूट फूट कर रो पड़ी कि अपने अशोक को वो इस शौक से बचाने में नाकामयाब है। उधर अशोक चीख चीख कर बार बार एक ही बात पूछ रहा था। उधर अटेंडेंस और पुलिस वालों ने रसीम को दरवाजे से दूर खींच लिया। वो रोए जा रही थी। अशोक चीख रहा था, किसने किया ऐसा? कौन थे वे गुंडे? मुझे बता रसीम, एक एक को कच्चा चबा जाऊंगा मैं, आग लगा दूंगा उनकी दुनिया में। दिवेचा अंकल तुम बोलो, कौन थे वे हरामजादे? दिवेचा ने अपने जबड़े मजबूती से भींचे रखे। उधर अशोक बराबर चीख रहा था। इधर चीफ मिनिस्टर ने कहा, तुम सही कह रहे थे सुप्रिटेंडेंट, वो बेचारा इस हालत में पहुंच चुका है कि अच्छे बुरे का होश नहीं है। किसी को जान तक का नुकसान पहुंचाकर अपने आप को और मुसीबत में फंसा सकता है। बड़ा दुख हो रहा है देखकर। दिमाग का ऑपरेशन क्यों नहीं करते इसके? अभी ऑपरेशन वाली ये स्टेज नहीं, बको मत। उसकी बात पूरी होने से पहले चीफ मिनिस्टर सख्त स्वर में गुर्राया, कोई बहानेबाजी नहीं सुनना चाहते हम। दिमाग के पूरी तरह क्रेश हो जाने का इंतजार कर रहे हो क्या? हमें फौरन उसका ऑपरेशन चाहिए, इमीडिएट। यस सर, सुप्रिटेंडेंट और कह भी क्या सकता था। लेकिन सर, आश्चर्यचकित दिवेचा ने कहा, जब अभी इनके मुताबिक ऑपरेशन की जरूरत नहीं है तो तुम चुप रहो दिवेचा, हम इनकी नाटकबाजी को खूब अच्छी तरह जानते हैं। मरीज हर स्टेज से बाहर निकल जाता है मगर इनकी स्टेज नहीं आती। कान खोलकर सुनो मिस्टर सुप्रिटेंडेंट, कल अशोक का ऑपरेशन हो जाना चाहिए, यह हमारा हुक्म है। जिस चीज़ की जरूरत हो हमारे पीए से कहना। जी, जी मगर सर, दिवेचा ने पुनः कहा, इससे दिमाग डैमेज हो सकता है। मेरी डॉक्टर चंदेला से कुछ नहीं होगा, इसी में उसकी भलाई है। दिवेचा ने एक बार फिर विरोध करना चाहा तो चीफ मिनिस्टर गुर्रा उठे। मिस्टर दिवेचा, औकात में रहो तुम, मत भूलो कि एसएसपी को चीफ मिनिस्टर के सामने कितना बोलना चाहिए। औकात में तुम रहो अपनी, भभकते लहजे में कहने के साथ दिवेचा बिजली की सी गति से अपना रिवॉल्वर निकालकर चीफ मिनिस्टर की कनपट्टी पर रख कर गुर्राया, ऑपरेशन हरगिज नहीं होगा। <clears throat> हड़बड़ाहट फैल गई चारों तरफ। दिवेचा से ऐसी उम्मीद किसी को नहीं थी। सशस्त्र सिपाही अभी संभल भी नहीं पाए थे कि दिवेचा गुर्राए। किसी भी हरकत का मतलब है चीफ मिनिस्टर की मौत। इसकी कीमत पर हथियारों को इस्तेमाल करना चाहते हो तो करो। चारों तरफ सनसनी फैल गई, दिमाग जाम हो गया। किसी की समझ में नहीं आया कि करे तो क्या करे। अशोक और असीम तक हकबकाए हुए उनकी तरफ देख रहे थे। चीफ मिनिस्टर के चेहरे और हल्दी की गांठ में कोई फर्क नहीं था। मुंह से मिमियाहट निकली, क्या कर रहे हो एसएसपी? शायद तुम्हें इसके अंजाम का। फिलहाल अपने अंजाम की फिक्र करो चीफ मिनिस्टर साहब। गोली बड़े छोटों का फर्क नहीं समझती। भेजा उड़ने से बचाना चाहते हो तो हुक्म दो, सब अपने हथियार जमीन पर डाल दे, हाथ ऊपर उठा ले। दिवेचा, अगर तुम हुक्म दो। दिवेचा ट्रिगर पर दबाव बढ़ाने के साथ गुर्राया। चीफ मिनिस्टर की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। मरता क्या ना करता, देना पड़ा हुक्म। इधर हुक्म का पालन हुआ, उधर तालियों की गड़गड़ाहट गूंजी। सबने पलट कर गड़गड़ाहट की तरफ देखा। वकील, इंस्पेक्टर, डॉक्टर और कतली न केवल तालियां बजा रहे थे बल्कि मारे खुशी के उछल भी रहे थे। उन्हें देखकर दिवेचा हकबका गए। जानते थे वे धमकी में नहीं आएंगे। अभी वे उनका इलाज सोच भी नहीं पाए थे कि कतली जी टीवी स्टाइल में कह उठा, वाह क्या सीन है। इंस्पेक्टर ने दिवेचा के सामने पहुंचकर बाकायदा सैल्यूट मारा। ए दिवेचा, सीधे खड़े रहो वरना चीफ मिनिस्टर को गोली मार दूंगा। मार दो, इंस्पेक्टर ने कहा। नेता मुल्क में रहने ही नहीं चाहिए। अजीब हालत हो गई दिवेचा की। Your honour, दूर खड़े वकील ने अपनी पेटेंट अदालत में झुककर कहा, समझने की कोशिश कीजिए, हम आपकी तरफ हैं। खोपड़े से काम लो, डॉक्टर ने कहा, इस तरह यकीन नहीं आएगा बूढ़ों को। फिर कैसे आएगा? कतली ने पूछा। ऐसे। डॉक्टर ने एक गन उठाकर उसकी नाल सुप्रिटेंडेंट की गर्दन पर रख दी। बोला, सब बंदूकें उठाकर इनके दुश्मनों के टेटवे पर रख दो। पलक झपकते ही बाकी तीनों ने डॉक्टर का अनुसरण किया। चीफ मिनिस्टर का चेहरा तो क्या पीला पड़ा हुआ था, जो सुप्रिटेंडेंट सहित उन चारों का पड़ा जो उनकी गनों की धार पर थे। पागलों का क्या भरोसा, जाने और क्यों उनके हाथ से टेकर दब जाए। दिवेचा ने दिमाग से काम किया, यदि फिलहाल उनका मूड फेवर में है तो किसी भी हरकत से उन्हें उखाड़ना मुनासिब ना होगा। मिलॉर्ड, वकील ने एक पुलिस वाले को कवर किया करते हुए कहा, अब आपको जरूर यकीन आ गया होगा कि हम आपके साथ हैं, जिसके आप फेवर में हैं, यानी ओ। उसने अशोक की तरफ इशारा किया, वो हमारे गुरु है, उनका बाल बाका करने वाले के हम सारे बाल उखाड़ देंगे। रसीम, दिवेचा ने कहा, अशोक को बाहर निकालो, यहाँ वो खतरे में है। चाबी की तलाश में रसीम अटेंडेंस की तरफ देख रही थी कि इंस्पेक्टर ने कहा, ऐसे हुक्म आप मुझे दीजिए एसएसपी साहब, आपका खादिम इसी मर्जी की दवा है। कहने के साथ किसी को कुछ समझने का मौका दिए बगैर उसने गन की नाल सेल के दरवाजे की तरफ घुमाई और ढाई फायर की आवाज दूर दूर तक गूंज गई। अशोक एक पल के सौवें हिस्से से पहले उसका इरादा भाप गया था। बड़ी फुर्ती से सेल की दीवार की आड़ में जंप लगाई उसने, लेकिन गोली सीधी सेल के दरवाजे पर लटके मोटे ताले पर लगी थी। ताला मुंह बाएं नजर आ रहा था। देखा वकील साहब, इंस्पेक्टर ने कहा, इसे कहते हैं निशाना। कतली ने आगे बढ़कर ताला एक तरफ फेंका, दरवाजा खोला, स्वागत करने वाले अंदाज में कहा, आइए गुरुदेव, आजी की खुली हवा में, आज़ादी की खुली हवा में सांस लीजिए। बूढ़ों ने ठीक कहा, अब ना आप यहाँ रहेंगे और ना हम। यहाँ से निकलने की हमारी आइसक्रीम तो साली पिघल गई। भला हो बूढ़ों का, आसमानी फरिश्ता बनकर हमारी जिंदगी में आया है ये। अशोक ने भी झपट कर गन उठा ली। उन्हें अपना बनाए रखने के लिए कतली से बोला, thank you कतली जी। क्यों शर्मिंदा करे गुरुदेव? वो सचमुच शर्माया। अभी तो कत्ल करने के नुक्ते सीखने हैं आपसे। Chief minister, superintendent, wardens, attendants, police वाले और स्टाफ के दूसरे लोगों की समझ में नहीं आ रहा था कि इस वक्त ये क्या और कैसे करे। दिवेचा को तो शायद जैसे तैसे चकमा दिया भी जा सकता था, मगर अब जबकि पांच पागलों के हाथों में गने थी और वे निशाने पर थे तो कोई बाल बराबर हिलने की हिम्मत भी नहीं कर पा रहा था। हालांकि वे लोग डर उन चारों से भी कम नहीं रहे थे, मगर अशोक तो उनकी नज़र में था ही ऐसा पागल जो किसी भी क्षण बेवजह मर्डर कर सकता था। अतः हरकत की तो बात दूर, बोलने तक की हिम्मत नहीं हुई किसी की। चीफ मिनिस्टर सहित सब भी थर्राए हुए थे, बल्कि दुआ कर रहे थे कि किसी तरह उनसे पीछा छूटे। उधर फायर की आवाज़ ने प्लेग्राउंड में खलबली मचा दी। अशोक ने दांत भींचकर चीफ मिनिस्टर से कहा, ऑपरेशन कराएगा मेरा, चल गेट तक छोड़ हमें। नहीं अशोक, दिवेचा बोला, ये ठीक नहीं होगा। क्यों अंकल? यदि इसे छोड़कर भागे तो पाँच मिनट के अंदर हमारी फरारी की सूचना सारे शहर की पुलिस को होगी। किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचना नामुमकिन हो जाएगा हमारे लिए। इसे लेकर भागते हैं तभी यही स्थिति होगी। यहाँ का स्टाफ कंट्रोल रूम को अलर्ट कर सकता है। फिर तुम लोग निकलो, हम आधे घंटे तक इन्हें कवर किए रहेंगे। स्टाफ के किसी आदमी को हिलने तक नहीं देंगे। हम यहाँ से तुम्हें किसी सुरक्षित जगह पहुँच जाना है और आप, हम आधे घंटे बाद इसे साथ लेकर या गेट पर छोड़कर जैसे भी मुनासिब होगा निकलेंगे। तब आप उसी खतरे में होंगे। पाँच मिनट के अंदर सारे शहर की पुलिस आपके पीछे होगी। तब आप उसी खतरे में होंगे। पाँच मिनट के अंदर सारे शहर की पुलिस आपके पीछे होगी। अकेला आदमी इन्हें आराम से डोज दे सकता है। नहीं पापा, समझने की कोशिश करो रसीम, यही एक रास्ता है। मैं आपको खतरे में छोड़कर नहीं जा सकती। तुम निकलो अशोक, मैं पापा के साथ आऊंगी। हरगिज नहीं, दिवेचा गुर्राए, ये समय बातों में गंवाने का नहीं है, एक्शन का है। अशोक, रसीम को लेकर निकलो। समझने की कोशिश करो, हम नाकाम भी रहे तो क्या बिगाड़ सकेंगे हमारा। और रसीम, तुम, तुम्हें हमारी कसम बेटी, अब कोई विरोध नहीं करोगी। निकलो यहाँ से। और योर ऑनर, हम? वकील ने पूछा, तो मेरी मदद के लिए यहाँ रहोगे? अजी ठेंगा, डॉक्टर ने अंगूठा दिखाया, जहां गुरुदेव वहां हम। क्यों कतली जी? हंड्रेड परसेंट करेक्ट। कतली ने सीधे अशोक से कहा, कान खोलकर सुन लो गुरुदेव, हमें छिटकाने की कोशिश की तो अभी पैतरा बदल लेंगे। बोलो, साथ ले जाओगे या नहीं? दिवेचा जल्दी से बोला, जाओ तुम जाओ। देखा, इंस्पेक्टर ने कहा, आ गई पटरी पर। योर ऑनर, वकील ने कहा, क्यों नहीं इन्हें उठाकर उसी सेल में बंद कर दे जिसमें इन्होंने आपको रखा था। अशोक को बात जमी और फिर बगैर एक पल गंवाए उसने अमल शुरू किया। गनतान कर दी गई एक ही धमकी में पुलिस वाले, सुप्रिटेंडेंट और उसका सारा स्टाफ सेल के अंदर था। चीफ मिनिस्टर की कनपट्टी पर रिवॉल्वरें रखे दिवेचा गैलरी में। ताला तो टूट ही चुका था। सेल का डंडाला बाहर से लगाते हुए कतली ने कहा, इसे कहते हैं नाले पे दाला। हमारे गुरुदेव को बंद रखते थे साले। अब तुम निकलो अशोक, दिवेचा ने कहा। आओ रसीम। उसका हाथ पकड़कर अशोक गैलरी के सिरे की तरफ बढ़ गया और रोनी सूरत बनाए रसीम बार बार पलटकर दिवेचा की तरफ देखती जा रही थी। वकील, इंस्पेक्टर, डॉक्टर और कतली कुत्ते फांदते उनके पीछे थे।
उनके जाते ही इधर चीफ मिनिस्टर ने, उधर सेल में बंद स्टाफ ने हिलने डुलने की कोशिश की। एक पुलिस वाले ने सलाखों के बीच से हाथ डालकर डंडाला खोलना चाहा। दिवेचा ने फौरन रिवॉल्वर को दबाव चीफ मिनिस्टर की कनपट्टी पर बढ़ाते हुए गोली चलाने की धमकी दी। हाथ वापस खींच लिया उसने। इधर चीफ मिनिस्टर भी ठंडा पड़ गया। पल दो पल वो हलचल या गर्माहट शायद दबाव कम होने के कारण थी, परंतु समझ में आया कि वे चाहकर कुछ नहीं कर सकते तो ठंडे पड़ गए। वे सब सेल में थे, हथियार गैलरी के फर्श पर। सेल के दरवाजे के ठीक सामने चीफ मिनिस्टर को कवर किए दिवेचा था। जब कुछ और नहीं सूझा तो चीफ मिनिस्टर ने धमकाने के लहजे में कहा, तुम ठीक नहीं कर रहे दिवेचा, अब भी होश में आ जाओ, शायद हम तुम्हें बचा सके। हम जानते हैं महोदय, आप सफ़ेद झूठ बोल रहे हैं और फिर बचने की कोई ख्वाहिश भी नहीं बची है दिल में। अब तो एक ही ख्वाहिश है, बच्चे बचे रहे। वो नहीं बच सकते। शुभ शुभ बोलो महोदय, वरना ये सिरफिरा टेकर दबा देगा। सहम कर रह गया चीफ मिनिस्टर। अब फर्श से एक एक हथियारे उठाकर दिवेचा ने खाली करना शुरू किया, यानी उनकी गोलियां निकाल निकाल कर अपनी जेबों में डालने लगे। ये काम उन्होंने किया जरूर, लेकिन चीफ मिनिस्टर को ऐसा मौका नहीं दिया जिसका फायदा उठा सकता। बीस मिनट में वो सारे हथियार खाली कर चुके थे। अशोक को गए तीस मिनट होते ही रिवॉल्वर की नाल से चीफ मिनिस्टर की कनपट्टी ठकठकाते हुए बोला, चलो महोदय, गेट की तरफ बढ़ने का वक्त हो गया। स्वयं चीफ मिनिस्टर भी मुसीबत से पीछा छुड़ाना चाहता था, अतः उसके इशारे पर गैलरी के सिरे की तरफ बढ़ गया। वो केवल दस कदम बढ़ पाए थे कि सेल में बंद सभी बाहर निकल आए। सिपाहियों ने ये जानते बूझते कि हथियार खाली है, उठा लिए। दिवेचा ने कनखियों से उनकी तरफ देखा और मुस्कुराए। वे जानते थे जब तक उनका रिवॉल्वर चीफ मिनिस्टर की कनपट्टी पर है तब तक कोई फटफड़ा जितना ले, लेकिन कर कुछ नहीं सकता। अंततः वे पागलखाने की जेल जे गेट पर पहुंचे। विशाल गेट हमेशा की तरह बंद था। बड़े गेट में मौजूद खिड़की के आकार का छोटा गेट खुला था। उसके नज़दीक पहुंचते ही दिवेचा ने बिजली की सी गति से रिवॉल्वर के दस्ते का वार चीफ मिनिस्टर के सिर पर किया। चीफ मिनिस्टर को ऐसी उम्मीद हरगिज नहीं थी। चीख निकल गई हलक से। आंखों के आगे दिवाली का नज़ारा नाच उठा। किसी को मौका दिए बगैर दिवेचा ने जंप लगाई, खिड़की से निकले और पलटकर भड़ाक से दरवाजा बाहर की तरफ से बंद कर दिया। अब वे जानते थे चंद मिनटों बाद शहर के हर पुलिस को उनकी तलाश होगी, हर रोड ब्लॉक कर दी जाएगी। वे बाहर खड़ी पुलिस जीप की तरफ लपके। दिवेचा!
वातावरण में एक आवाज उभरी, इधर। दिवेला फुर्ती के साथ आवाज की दिशा में पलटी। उधर खड़ी एक रोल्स रॉयल का ड्राइविंग डोर खुला। एक शख्स बाहर निकला। उसने ब्लू कलर की पैंट, वैसे ही शर्ट और वैसे ही कलर के जूते पहन रखे थे। सिर पर गोल हैट था। उसका अग्रिम सिरा ललाट पर झुका था। कटराइज की कमीज के सख्ता कॉलर खड़े होने कारण होठों तक का हिस्सा ढका था। दिवेचा उसे पहचान नहीं पाए, अतः शांत होकर रिवॉल्वर ताना, ओ वहीं रुको। वो जाम हो गया। कौन हो तुम? उसने बगैर देर किए सिर से हैट उतार लिया। तो तुम? हैरत से डूबी चीख निकल पड़ी दिवेचा के हलक से। उसने हैट वापस सिर पर रखा, झपट कर उनकी कलाई पकड़ी और साथ लिए वापस रॉल्स की तरफ दौड़ता हुआ बोला, मुंह से नाम निकालने की जरूरत नहीं है मेरा। आश्चर्य के सागर में डूबे दिवेचा उसके साथ घिसटते चले गए। सभी शहरियों को सावधान किया जाता है। हर आधे घंटे बाद रेडियो टीवी प्रोग्राम बीच में रोककर ये घोषणा की जा रही थी, पागल खाने से पांच पागल भाग निकले हैं। इनमें से एक का नाम अशोक शाह और बाकी चार के नाम हालांकि कुछ और है, परंतु खुद को वकील, इंस्पेक्टर, डॉक्टर और कतली कहते हैं। वैसे ही लिबास पहनते हैं। इन शब्दों के साथ टीवी स्क्रीन पर एक एक करके पांचों के फोटो उभरते थे। इन सभी के पास हथियार है। हालांकि हथियारों की मौजूदगी में सभी खतरनाक है। आपको कहीं भी किसी भी पर सकते हैं, मगर अशोक शाह सबसे ज़्यादा खतरनाक है। इस पर जुनून ही हत्या करने का सवार होता है। पुलिस सरगर्मी से इन्हें तलाश कर रही है। अपने घरों के खिड़की दरवाजे अंदर की तरफ से मजबूती के साथ बंद रखे और ये जाने बगैर न खोले कि बाहर कौन है। पागल आखिर पागल है, किसी भी समय कहीं भी पहुंच सकते हैं और आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। अतः यदि आपको इनमें से कोई भी नजर आए तो तुरंत इनमें से किसी फ़ोन नंबर पर सूचित करें। ऐसा करके आप किसी संभावित भयंकर दुर्घटना को होने से बचा सकते हैं। उम्मीद है आप एक जागरूक नागरिक होने के कर्तव्य को जरूर निभाएंगे। रेडियो पर बार बार टेलीफोन नंबर दोहराए जाने लगते हैं। टीवी स्क्रीन पर नंबर लिखे आते हैं, साथ ही अनाउंसर उन्हें पढ़ता है। मुबारक हो your honour, वकील डॉक्टर से बोला, आप टीवी स्टार बन गए। मजा आ गया इंस्पेक्टर, कतली बोला। प्रधानमंत्री से ज़्यादा फेमस हो गए आप। ये अपोजिशन वाले साले बेकार चिल्लाते रहते हैं। हर आधे घंटे बाद तो टीवी पर वो चेहरा भी देखने को नहीं मिलता। वाकई इंस्पेक्टर कुछ कहना चाहता था कि अशोक ने कहा, एक मिनट इंस्पेक्टर, टीवी पर शायद कुछ और बताया जा रहा है। इंस्पेक्टर सहित सभी की नजरें पुनः स्क्रीन पर स्थिर हो गए। एक उद्घोषिका बता रही थी, इन पांचों के अलावा पुलिस को तलाश है एक भूतपूर्व एसएसपी मिस्टर प्रताप दिवेचा और उनकी बेटी रसीम की। क्रमशः दोनों के फोटो स्क्रीन पर उभरते हैं। चीफ मिनिस्टर को कवर करके इन्हीं दोनों ने पांच पागलों को भगाए हैं। इनके संबंध में भी इन्हीं नंबरों पर सूचना दे। नंबर एक बार फिर सुने। उधर उद्घोषिका नंबर दोहराने लगी, इधर हुर्रे के नारे के साथ सोफे पर बैठा इंस्पेक्टर उछल पड़ा और टीवी के आगे बाकायदा नाचता हुआ बोला, कमाल हो गया गुरुदेव, बुढ़ऊ भी उनके पंजों से भाग निकले, उसकी तलाश है पुलिस को। उसे देखकर कतली वकील और डॉक्टर भी नाचने लगे। दिवेचा और रसीम से संबंधित सूचना टीवी पर पहली बार दी गई थी और इसमें शक नहीं। सूचना सुनकर रसीम का चेहरा जहां खिल उठा था, वहीं अशोक के चेहरे पर छाया तनाव कुछ कम हुआ। अशोक, रसीम ने पूछा, कहाँ होंगे पापा? जहां भी है इतना काफी है कि पुलिस की पकड़ से दूर है। कहने के बाद अशोक फोन की तरफ बढ़ गया। तेजी से एक नंबर डायल किया उसने। किसे फोन कर रहे हो अशोक? रसीम ने पूछा। अशोक ने जवाब नहीं दिया। जाने किस भावना के वशीभूत जबड़े शक्ति के साथ भेजे थे उसके। दूसरी तरफ से रिसीवर उठावा गया। आवाज उभरी, हेलो, अपनी मौत का इंतजार शुरू कर दे झिंगड़ा। दूसरी तरफ से चौंका हुआ स्वर उभरा, कौन? इस आवाज की खनक अब आखिरी सांस तक तेरे कानों में घुसती रहेगी। कौन हरामजादा बोल रहा है? दहाड़ कर पूछा गया। हरामजादा तू है। अशोक की आवाज रसीम तक के रोंगटे खड़े कर गई, जो पर्दों से भिड़ने की कुब्बत नहीं जानता। कमजोर अबलाओं पर हमले करते हैं, मगर वे अबलाएं भी थूक गई तेरे चेहरे पर। औरतों तक से नहीं जीत सकता तू। मुझे गर्व है अपनी माँ पर, बेटी को बचाने की खातिर अपने हाथ से उसे मौत के घाट उतार गई। उसे साबित कर गई मेरी माँ कि मैं उसी की कोख में नौ महीने रहा था। ओह, तो तू बोल रहा है उसका बेटा और तुम सबका बाप। गुड, जरा नहीं डरा झिंगड़ा। अच्छा किया जो फोन किया। तेरा अता पता तो फिलहाल कुछ है नहीं, चाहे कि तेरा चूहे की तरह दुबका पड़ा होगा किसी बिल में। सोचा था पागलखाने में बिजली के शौक लगेंगे, ऑपरेशन होगा तेरे दिमाग का और कहानी फिनिश हो जाएगी, मगर वो आसान मौत शायद समझ में नहीं आई तेरी। और छटपटाना चाहता है, तड़प तड़प कर मरने का ख्वाहिशमंद है। तड़प तड़प कर तो तू मरेगा झिंगड़ा, छटपटाना तो अब तुझे है। मुझे? झिंगड़ा हंसा, मुझे तो तू छू तक नहीं सकता बच्चे। मेरे बंगले में कदम रखने का मतलब है टुकड़े टुकड़े हो जाना। इतना तो समझ ही समझता ही होगा ना। पिछली बार बंगले में तू आया नहीं था, बल्कि बुलाया गया था, आने दिया गया था ताकि मेरा कत्ल कर सके और मैं बड़े प्यार से तुझे पागल सिद्ध कर सकूं।
इस बात के लिए मैं तहे दिल से तेरा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ झिंगड़ा। अशोक एक एक लफ्ज चबाता चला गया। पागल सिद्ध करके तूने मुझे एक शानदार कवच दिया है। मैंने कोर्ट में सुना, जज ने साफ साफ कहा भारतीय दंड विधान पागल पर लागू नहीं होता। वहाँ क्या कवच है, वाह क्या कवच है। अब मैं चाहे जिसे कत्ल करूं, जिसे मारूं, तेरे सारे ऑर्गेनाइजेशन को जलाकर खाक कर दूं, बाबू भाई ठकराल की लाश में अदालत के अंदर भूस भर दूं उसकी खाल में, मगर मुझ पर केस तक नहीं चल सकता। भारतीय दंड विधान लागू नहीं मुझ पर, यानी कानून से ऊपर की चीज हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा उठा फिर पागल खाने भेज दिया जाएगा। सोच सोच तूने मुझे कितना सुरक्षित कर दिया है। हत्यारे हत्याएं करने का परमिट दिला दिया मुझे, मगर इस ढंग से शायद तू सोच नहीं सका था, वरना कभी मुझे पागल सिद्ध करने की बेवकूफ़ी ना करता। अब ये पागल इस शहर को तेरे ऑर्गेनाइजेशन के लोगों की लाशों से पाड़ देगा और कानून मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। बिगाड़ेगा तो तब जब केस चले, केस भी नहीं चल सकता मुझ पर। शुक्रिया झिंगड़ा, ये कवच देने के लिए शुक्रिया। अब सबसे पहला लाश मैं तेरी ही गिराऊंगा। तू तो क्या तेरी रूह तक मेरे बंगले में दाखिल नहीं हो सकती। जानता हूँ अपनी सुरक्षा व्यवस्थाओं पर तुझे नाज है, ग्रेट डेन नस उस कुत्ते पर बहुत गर्व है तुझे, मगर तू भूल गया देश के टीवी रेडियो बार बार कह रहे हैं पागल का कोई भरोसा नहीं, जाने कब कहाँ पहुँच जाए। सुबह का सूरज तेरे इस भ्रम के परकच्चे उड़ा देगा कि मैं तेरे बेडरूम में नजर आऊंगा झिंगड़ा। कहने के साथ रिसीवर जोर से क्रेडिट पर पटका। ऐसा शायद उस उत्तेजना के कारण हुआ था जो झिंगड़ा से बातें करते वक्त अशोक के दिमाग पर काबिज हो गई थी। चेहरा अभी भी भभकती भट्टी का मानिंद सुलग रहा था। अशोक, रसीम ने धीरे से कहा, ये क्या कहा बैठे तुम? पगली, ओ हौले से मुस्कुराया, तुम डर गई। अशोक, रसीम उससे लिपट गई। अशोक ने उसे अपने अंक में भींच लिया। बोला, डरो नहीं, तुम्हारे उपदेश मुझे याद है, पूरी होश हवास में हूं मैं। सोच चुका हूं कि सुबह उसके बेडरूम में उसे कैसे निपटूंगा। मुझे मालूम है तुम ग्रेट हो मेरे अशोक द ग्रेट। यार ऑनर, वकील इंस्पेक्टर के कान में फुसफुसाया, कत्ल होने वाला है, इन्वेस्टिगेशन का गोल्डन चांस। चुप, कतली फुसफुसाया, मुझे रीड करने दो, असली कत्ल का वेश कीमती नुक्ता हाथ लगने वाला है। क्या खाक? डॉक्टर हड़बड़ाया, ओ, वो तो इश्क में मशगूल है। धमकी देते वक्त अशोक भले ही उत्तेजित हो गया हो, परंतु झिंगड़ा पर जरा भी असर नहीं हुआ। उधर से रिसीवर पटके जाने के साथ ही उसने कंधे उचकाए और रिसीवर क्रेडल पर रखता बड़बड़ाया, बेवकूफ। फिर कुछ नंबर डायल किए। अशोक और उसके साथियों की तलाश और जोर जोर से करने के हुक्म दंदनाए।
अपने खास सिपलेसार और इस मिशन के इंचार्ज से कहा, पागल का फोन आया था, पागलपन झाड़ रहा था, मगर तुम्हारे लिए काम की बात यह है कि वो एयरपोर्ट के आसपास बोल रहा था। प्लेन की हल्की सी आवाज़ आई थी बीच में, सांता क्रूज इलाके पर खास निगाह रखो। दूसरी तरफ से जवाब सुनने की कोशिश किए बगैर संबंध विच्छेद कर दिया उसने। फिर अपनी दिनचर्या में व्यस्त हो गया। बेडरूम में रोज की तरह एक नई लड़की इंतजार कर रही थी। उसके साथ खिलंदिया करने से पूर्व बंगले के सुरक्षा इंचार्ज से कहा, सारा तंत्र अलर्ट रखना। एक पागल ने सुबह के सूरज के साथ हमारे बेडरूम में पहुंचने का ऐलान किया है। बस उसके बाद वो गर्म गोश्त से खेलने लगा। अशोक को याद तक नहीं किया उसने। रात के जाने किस वक्त उसे नींद आई और सुबह बेडरूम में उसके खर्राटे गूंज रहे थे। बगल में लिपटी पड़ी थी उसकी एक रात की मेहमान। बंदर बंद दरवाजे पर दस्तक हुई। झिंगड़ा के खर्राटे बंद। ये दस्तक एक ही बार में उसकी नींद खोल देती थी। एक तरह से आठ बजने का अलार्म थी ये दस्तक। फिर भी आदत से मजबूत आंख खुलते ही पहली नज़र रिस्ट वॉच पर डाली। पूरे आठ बजे थे। होठों पर स्वतः हल्की मुस्कान उभरी। बेड की साइज डॉ से रिमोट उठाया, बटन दबाया, दरवाजा खुला। सामने वही नौकर बेड टी की ट्रे लिए खड़ा था। आठ बजे दस्तक देना जिसकी ड्यूटी थी। गुड मॉर्निंग सर कहता हुआ वो कमरे में आ गया। मॉर्निंग कहने के साथ जाने कैसे उसे अशोक की याद आ गई। सारे कमरे में एक नज़र घुमाई और मुस्कुरा उठा। इधर नौकर ने ट्रे साइड डॉच पर रखी, उधर लड़की आंखें बंद किए फुसफुसाई, ओह नो डार्लिंग, अभी नहीं, उठो जाने मन। आठ बजे के बाद मुझे सोना पसंद नहीं और साढ़े आठ बजे के बाद बेडरूम में लड़की की मौजूदगी से नफरत है। बेड टी आ चुकी है, पियो और फूटो यहाँ से। लड़की जो जंगवाल झिंगड़ा की शख्सियत से अच्छी तरह परिचित थी, एकदम से उठ बैठी। चादर के अंदर वो पूरी तरह नग्न थी। नौकर जा चुका था। बोली, मुझे बेड टी की आदत नहीं है, तो कपड़े पहनो और फूटो। फ्रेश होने की इजाजत भी नहीं है क्या? आठ उनतीस तक जो करना है कर लो, उसके बाद ओ ओके ओके। वो एक झटके के साथ चादर से निकलकर बेड पर खड़ी हो गई। इस बात की कोई लिहाज आंखों में नहीं थी कि उसके बदन पर एक भी कपड़ा नहीं है। उल्टी झिंगड़ा की तरफ देखकर उसे रिझाने वाले अंदाज में मुस्कुराई। झिंगड़ा पर कोई फर्क नहीं पड़ा। हम्म, रात के मर्द और दिन के मर्द में कितना फर्क होता है। बड़बड़ाती हुई लड़की वही लड़की बेड से उतरी और कूल्हे मटकाती बाथरूम के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। उसकी कोशिश शायद झिंगड़ा के इस सिद्धांत को ध्वस्त कर डालने की थी कि आठ के बाद बेडरूम में लड़की नहीं देखना चाहता, परंतु इस मामले में झिंगड़ा सख्त हुआ, बल्कि बुरा सा मुंह बनाया। उधर लड़की बाथरूम में गुम हुई, इधर झिंगड़ा साइड ड्रॉज पर रखी ट्रे की तरफ मुखातिब हुआ। हाथ बढ़ाकर केतली पर ढका कवर उठाया और उठाते ही जैसे बिजली का शौक लगा उसे।
मुंह से ना चाहते हुए चीख उबल पड़ी। ट्रे में केतली की जगह ग्रेन डेन का कटा हुआ सिर रखा था, उसी पर ढका था केतली कवर। आंखें फाड़े झिंगड़ा जैसे देख रहा था कि फटाक से बाथरूम का दरवाजा खुला। मशीनी अंदाज में चीखती चिल्लाती नंगी लड़की बाहर निकली कि क्या हुआ, क्या हुआ? झिंगड़ा ने उसे झंझोड़ा। बुरी तरह खौफजादा वो हकलाई, बा, बा, बाथरूम में, बाथरूम में क्या है बाथरूम में? चिल्लाता हुआ झिंगड़ा आंधी तूफान की तरह बाथरूम की तरह लपका। इधर लड़की की नज़र ट्रे में रखे कुत्ते के सिर पर पड़ी तो मानो करंट लगा। घिघी बंद गई उसकी और नग्नता की परवाह किए बगैर कमरे से निकल भागी। उधर झिंगड़ा आदमकद शीशे के सामने खड़ा था, मगर नज़र अपने अक्स पर नहीं थी, खून से लिखे गए अक्षरों पर थी। शीशे पर मोटे मोटे और उबड़ खाबड़ अक्षरों के जरिए तीन जगह लिखा गया था, पागल पागल पागल। आंखें फाड़े झिंगड़ा को लगा ये शब्द उसके अपने चेहरे पर लिखा है। कैसे कर दिया अशोक ने ये कमाल? क्या कमाल इतना ही था या वानगी आगे भी जारी रही? यदि हाँ तो क्या और कैसे? क्या हालत हुई जगवाल झिंगड़ा की? अकेले जगवाल झिंगड़ा की ही क्यों, पूरे ऑर्गेनाइजेशन की बात क्यों ना करें हम? बाबू भाई ठकराल की बात क्यों ना करें? उसकी चंद लोगों के अलावा जिसकी शक्ल तक से कोई परिचित नहीं है, उसकी जो दुबई में रहने के बजाय दुबई में रहता बताया जाता है, मगर हुकूमत करता है मुंबई पर, जिसकी इजाज़त के बगैर मुंबई के पत्ता तक नहीं हिल सकता, मुख्यमंत्री तक जिसके हुक्म के पाबंद है, उसके खिलाफ एक अदने लेफ्टिनेंट की जंग क्या रंग लाई? क्या अशोक उसकी सत्ता को उखाड़ कर फेंक सका? यदि हाँ तो कैसे? किन किन जज्बातों से गुजरना पड़ा उसे? कहाँ तक साथ दिया रसीम ने? क्या दिवेचा भी उसके साथ रहे? क्या प्रताप दिवेचा वही शख्सियत थी जो नजर आती थी, या या कुछ ऐसे धमाके हुए जिन्होंने अशोक को सचमुच पागल कर दिया? जी हाँ, अगले पार्ट का नाम है पागल कि बेहतर और क्या हो सकता है इसके दूसरे भाग का। रोल्स रॉयस में आया वो शख्स कौन था जिसने दिवेचा को अपना नाम तक नहीं लेने दिया? वकील, डॉक्टर, इंस्पेक्टर और कतली, क्या कमाल दिखाए इन चार दिलचस्प कैरेक्टर्स ने? क्या ये हमेशा अशोक के साथ रहे या कभी सनक गए? क्या वाकई, क्या पागल वाकई किसी काम को अंजाम दे सकते हैं? ऐसे ढेर सारे सवालों का जवाब है उपन्यास पागल। पागल चार विचित्र पागलों को दिलचस्प कार्यवाहियाँ है। हंसते हंसते आपको लोटपोट कर देंगे, साथ ही हैरत से दांतों तले उंगली दबाने पर मजबूर हो जाएंगे। और अशोक आग का गोला, एक ऐसा तूफान जो जिधर निकल गया विनाश फैलाता चला गया। ऐसा पागल जो वास्तव में पागल नहीं है, जिसने कानून की एक कमजोरी को अपना कवच बना लिया है।
mera beta sabka baap. ये शुरू हुई ये कहानी पागल में ऐसे ऐसे मोड़ों से गुजरती है जो आपके दिलो दिमाग को झकझोर कर रख देंगे। यकीन नहीं आता तो पागल उपन्यास के जो दो छोटे छोटे सीनों को आप लोग यहाँ पर मुलाहिजा फरमाए। कमरे के बीचों बीच फर्श पर पड़ी रसीम की लाश फटी फटी मगर निस्तेज आंखों से लिंटर को घूर रही थी। अपने ही खून के तालाब में पड़ी थी वो। खून से बचते हुए वकील, कतली, डॉक्टर और इंस्पेक्टर लाश की परिक्रमा सी कर रहे थे। सबके चेहरे गंभीर, ठीक ऐसे जैसे दुनिया के सबसे सीरियस व्यक्ति वही हो। उनकी हरकतें देखकर झुंझला उठा अशोक, आखिर तुम कर क्या रहे हो? इंस्पेक्टर ने अपने होठों पर उंगली रखकर उसे चुप रहने का इशारा करने के बाद कहा, गुरुदेव, इन्वेस्टिगेशन के वक्त हम किसी की चुप पटांग नहीं झेल सकते। आले से चेक करते वक्त डॉक्टर ने रसीम की बाईं छाती पर बने गोली के जख्म में झांकते हुए कहा, गोली ठीक दिल में लगी है, घबराकर दिल ने फौरन धड़कना बंद कर दिया होगा। छोटी सी डायरी में कुछ लिखते हुए कत्ती ने पूछा, कातिल का निशाना कैसा था? इस बात का पता केवल तभी लगाया जा सकता है जब ये पता लगे कि उसने गोली कितनी दूर से मारी। कोई बता सकता है हत्या करते वक्त कातिल मस्तूल से कितनी दूर था? ये तो चश्मदीदी गवाह ही बता सकता है your honour, वकील ने अपने पेटेंट स्टाइल में झुकते हुए कहा। और इस मर्डर का चश्मदीद गवाह केवल हत्यारा है। जब हम उस तक पहुंचेंगे तो टेटवा दबाकर पूछ लेंगे। इंस्पेक्टर सीना चौड़ा कर कर बोला, मैं अभी बता सकता हूं। अबे तू हत्यारा है क्या? अपनी धुन में मग्न इंस्पेक्टर ने घोषणा कर दी, गोली रिवॉल्वर की नाल छाती से एकदम सटा कर चलाई गई है। तुम्हें ख्वाब चमका है क्या? डॉक्टर ने पूछा। ये देखो। इंस्पेक्टर रूल का दूसरा सिरा जख्म के इर्द गिर्द घुमाता हुआ बोला, जख्म के चारों तरफ बारूद नजर आ रहा है। ऐसा तभी होता है जब नाल जिस्म से सटाकर गोली चलाई जाए। क्यों गुरुदेव? चेहरे पर हैरत के भाव लिए अशोक उसे देखता रह गया। गोली बहुत नजदीक से मारी गई है, वो भी दिल पर। वकील ने कहा, ये काम तो वही कर सकता है मिलॉर्ड जिसने मकतूल के दिल में अपना दड़बा बना रखा हो। इतना करीब वहीं आ सकता है। रसीम दीदी के दिल में तो एक ही आदमी का दड़बा था। डॉक्टर ने चश्मा दुरुस्त करते हुए अशोक की तरफ देखा, और ओ है गुरुदेव। सबकी नजर अशोक पर स्थिर हो गई। अशोक का दिल जोर जोर से उसकी पसलियों पर टक्कर मार रहा था। इंस्पेक्टर ने पुनः कहा, लिंटर को घूरती रसीम दीदी की फटी फटी आंखें साफ बता रही है, मरते वक्त उन्हें घोर आश्चर्य हो रहा था। जाहिर है इन्हें उसने गोली मारी जिससे ऐसी हरकत की उम्मीद हरगिज नहीं कर सकती थी वो।
नुक्ता अच्छा है, कतली ने डायरी में लिखना छोड़कर कहा। जिसे खलास करना हो पहले उसके दिल में झोपड़ा बनाओ, उसमें रहने लगो। अब जब आना जाना आम बात हो जाए तो आराम से उसे गोली मार दो, निशाना चुकने का खतरा नील बटा नील। क्या कहते हो गुरुदेव? Your honour, वकील ने कहा, प्रेमिका की मौत पर मैंने आंसू बहाते, दहाड़े मार मार कर रोते, पछाड़ खा खा कर गिरते बहुत से प्रेमियों को देखा है। ऐसे भी देखे हैं जो रोते नहीं, लेकिन जमाने भर के गमों की मीटिंग उनके चेहरे पर होती रहती है। मगर ऐसा कोई प्रेमी नहीं देखा जिसे प्रेमिका की लाश सामने पड़ी देखने के बावजूद जिसके चेहरे पर दुख का कोई लक्षण नजर नहीं आ रहा हो। डॉक्टर ने मानो एक ही वाक्य पकड़ लिया था और वो है अपने गुरुदेव। जवाब दो गुरुदेव, इंस्पेक्टर बोला, रसीम दीदी की मौत पर दुख क्यों नहीं हुआ आपको? अशोक गुर्राया, कौन कहता है दुख नहीं हुआ? मैं कहता हूं। कतली कूद कर सामने आया। बेस क्या है? क्षमा करे your honour, कतली ने दसवीं पास नहीं की मगर चेहरे पढ़ना सीखा है उसने। बकवास। अशोक अभी कुछ कहना ही चाहता था कि इंस्पेक्टर ने उसके सामने हाथ फैलाते हुए ठीक उसी अंदाज में कहा जैसे एक इंस्पेक्टर मुजरिम से कहता है, अपना रिवॉल्वर मुझे दिखाने की तकलीफ फरमाएंगे आप? क्या करोगे उसका? अशोक उसे घूरता हुआ गुर्राया। ये लो इंस्पेक्टर साहब। कतली ने खुद अशोक की जेब से रिवॉल्वर निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। इधर अशोक ने कतली को खा जाने वाली नजरों से घूरा, उधर वकील एकदम बुरा सा मुंह बना उठा। दिमाग से एकदम <clears throat> पैदल है ये कतली का बच्चा, फिंगरप्रिंट्स डकार गया मुलजिम के। सॉरी। कतली अपनी गलती का एहसास होते ही कह उठा, कोई बात नहीं। कहने के साथ इंस्पेक्टर ने रिवॉल्वर की नाल सूंघी, आंखें चमक उठी उसकी, पने साथियों की तरफ पलट गया, बारूद की सुगंध मौजूद है। तो कतली ने पूछा। वकील बोला, कुछ देर पहले इस रिवॉल्वर से गोली चली है और रिवॉल्वर है अपने गुरुदेव का। डॉक्टर ने कहा, दिमाग खराब हो गया तुम सबका। अशोक पसीने पसीने उठा, पागल हो गए हो तुम। वाह, ठहाका लगा उठा वकील, ये रहस्य गुरुदेव को अब जाकर पता लगा your honour, हम तो रजिस्टर्ड पागल है गुरुदेव। कतली बोला, सीएमओ के सर्टिफिकेट वाले पूरी तरह ठीक और चाक चौबंद लोग भी पागलपन का सर्टिफिकेट जेब में डाले घूमते हैं। डॉक्टर ने पुनः कहा, जैसे अपने गुरुदेव। अशोक की हालत रंगे हाथों पकड़े गए मुजरिम जैसी थी। चीखा, भला मैं रसीम का खून क्यों करने लगा? इस सवाल का जवाब भी ढूंढ लेंगे हम। इंस्पेक्टर ने किसी खुर्राट पुलिस की तरह गर्दन हिलाते हुए कहा, जरा अपने जूतों के तलवे दिखाओ। क्यों? दिखाओ तो सही। अशोक को दिखाने पड़े और तलवे पर नजर पड़ते ही एक साथ चारों उछल पड़े। हुर्रे! सबने खुश होकर एक साथ नारा लगाया, पकड़ा गया कातिल। क, क, क्या मतलब? अशोक बौखला उठा। कतली ने पूछा, जूते के तले पर खून कहाँ से आ गया?
इसी बीच इंस्पेक्टर कूदकर कमरे के दरवाजे पर पहुंच चुका था। फर्श पर झुका हुआ उसे बहुत ध्यान से देख रहा था। इधर उधर हड़बड़ाए हुए अशोक ने कहा, अ- अ- अभी अभी यहीं कहीं से लगा होगा। ऐसा नहीं हुआ, सीधे होते हुए इंस्पेक्टर ने कहा। दरवाजे पर मौजूद निशान हल्के जरूर है, मगर बता रहे हैं कि जूतों में खून हमारे साथ इस कमरे में दाखिल होते वक्त भी लगा हुआ था। अशोक ने सभी की आशाओं के विपरीत झपट कर इंस्पेक्टर के हाथ से अपना रिवॉल्वर छीना और उन चारों पर तानता हुआ गुर्राया, मुझे तो तुम भी सचमुच के पागल नहीं लगते। मेरी तरह एक्टिंग कर रहे हो तुम भी। जरा भी हिले तो तुम सबको मार दूंगा। खौफ का एक भी भाव चेहरे पर नहीं उभरा। चारों अपनी जबरदस्त कामयाबी पर खुश नजर आ रहे थे। डॉक्टर पुनः कह उठा, और ये है अपने गुरुदेव। बकवास बंद करो। यानी कबूल करते हो कि रसीम बहन को तुम्ही ने मारा? हाँ हाँ, अशोक चिंघाड़ा, मैंने ही मारा है उस हरामजादी को। तो बकवास तुम शुरू करो। इंस्पेक्टर ने पूछा, क्यों मारा उसे? क्योंकि वो तेरी बेटी थी हरामजादे, तेरी बेटी। दोनों हाथों से प्रताप दिवेचा का गिरेबान पकड़े अशोक हिस्ट्रियाई अंदाज में चीखता चला गया, इसलिए मैंने रसीम को मौत के घाट उतार दिया। अशोक, दिवेचा ने कहा, कहीं सचमुच पागल तो नहीं हो गए हो तुम? हाँ हाँ, मैं सचमुच पागल हो गया हूँ। इसलिए पागल हो गया हूँ क्योंकि जान चुका हूँ कि बाबू भाई ठकराल और कोई नहीं है बल्कि तू है। ह- हम हम बाबू भाई ठकराल? मैं सब जान चुका हूँ कुत्ते, एक एक रहस्य फांस हो चुका है मेरे जहान में। दहाड़ने के साथ अशोक ने उसका गिरेबान छोड़कर जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। अब अपनी इस एक्टिंग से तू कुछ हासिल नहीं कर सकता। तू मेरी मम्मी और बहन का ही नहीं, पापा का हत्यारा भी है। थी, धीरू शाह का? क्यों उठ गए ना होश? मैं सब जान चुका हूँ ठकराल, पापा का प्लेन खुद क्रेश नहीं हुआ, तूने क्रेश कराया था उसे। तूने तुझ जैसा जलील मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा। और बचपन की उस छोटी सी घटना का तूने इतना भयंकर बदला लिया, इतना घिनौना कि मेरा सब कुछ लूट लिया। मगर देख, आज तेरे पास भी कुछ नहीं रहा। रसीम को खत्म कर चुका हूँ, बचेगा तो तू भी नहीं। कहने के साथ उसने पागलों की तरह ट्रिगर दबाना शुरू कर दिया। धाएं धाएं धाएं, मगर एक भी गोली प्रताप दिवेचा को न छू सकी। दरअसल वो वहां था ही नहीं जहां एक पल पहले खड़ा था। अशोक की फायरिंग से पहले दिवेचा का पैरों के नीचे का फर्श दो किवाड़ों में विभक्त होकर नीचे की तरफ खुला और दिवेचा का जिस्म उसमें समा गया। अशोक उस तरफ लपका, दोनों किवाड़ एक झटके से बंद, फर्श ज्यों का त्यों।
पगलाया हुआ अशोक फर्श के उस स्थान को ठोकने पीटने लगा था। तभी वातावरण में प्रताप दिवेचा के ठहाके गूंज उठे। रिवॉल्वर हाथ में लिए अशोक बौखलाया हुआ अपने चारों तरफ देखने लगा और फिर हर तरफ की दीवार से दिवेचा की आवाज़ उभरी, मानना पड़ेगा लेफ्टिनेंट, मानना पड़ा कि हौसले के साथ साथ तुम दिमाग भी रखते हो। वहाँ तक पहुँच गए जहाँ तुमसे पहले कभी कोई नहीं पहुँच सका, मगर ये तुम्हारी आखिरी मंजिल है। यहाँ से जिंदा तुम अब नहीं निकल सकते। हमारी बेटी की मौत का हिसाब तुम्हें देना होगा। रसीम के खून की एक एक बूंद की कीमत तुम्हें चुकानी होगी। अशोक समझ नहीं पा रहा था कि ये आवाज़ किधर से आ रही है। पागल उपन्यास में जारी। आदरणीय श्रोता, तो ये थी हमारी आज की उपन्यास की छठी एवं इसकी आखिरी कड़ी। लेकिन आपको मैं यह बता दूं, उपन्यास की कथानक का ये अंत नहीं है। इसी उपन्यास की कथानक को आगे आप लोग सुन सकेंगे ved Parkash Sharma जी की उपन्यास पागल में। जी हाँ फ्रेंड्स, mera beta sabka baap ये उपन्यास टोटल दो भागों में लिखा गया है। पहला भाग है mera beta sabka baap, जो आप लोगों ने अभी कंप्लीट सुना, और इस नोवेल की आगे की कहानक कथानक, इसकी कहानी जानने के लिए आपको सुनना सुनना होगा इसका दूसरा पार्ट पागल उपन्यास। और आप जानते हैं कि इस उपन्यास को पहले ही मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूं मेंटल नाम से। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग पागल उपन्यास को सुनना चाहते हैं तो मेरे इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर या फिर प्लेलिस्ट में जाकर आप लोग मेंटल उपन्यास को सर्च कीजिएगा, क्योंकि पागल उपन्यास को मैंने मेंटल नाम से अपने इसी चैनल पर पहले ही अपलोड कर दिया हूँ। तो आशा करूँगा उस उपन्यास को भी आप लोग ज़रूर सुनेंगे और अपना सलाह सुझाव हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Story with arun पर अभी आप लोग सुन रहे थे भारत के सबसे ज़्यादा बिकने वाले लेखक ved Parkash Sharma जी की लिखी बहुचर्चित क्राइम थ्रिलर उपन्यास mera beta sabka baap। इस उपन्यास की ये छठी एपिसोड थी जो इसका लास्ट चैप्टर था, और इसके बाद इसका सेकेंड पार्ट पागल उपन्यास जरूर सुनिएगा मेरे इसी चैनल में। अगले एपिसोड में फिर से मुलाकात होगी एक और नए उपन्यास के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए अपने प्रिय आरजे अरुण गिरी को। उससे पहले अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उपन्यास की कथानक और हमारी प्रस्तुति आप लोगों को कैसी लगी। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी एक और नए नॉवेल के साथ। तब तक के लिए हमेशा खुश रहिए, औरों को भी खुश रखिए। आज के एपिसोड से दीजिए अपने प्रिय आरजे अरुण गिरी को भी इजाज़त। नमस्कार।